Hello my friends, welcome to comics my life channel. और आज हम आपके सामने पेश कर रहे हैं चौदह अगस्त स्पेशल Pakistan Zindabad, शानदार मल्टी स्टार विशेषांक कॉमिक्स। तो आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी धमाकेदार कॉमिक्स के लिए। ये मल्टी स्टार विशेषांक इतनी झकास ऐसी कॉमिक्स है, इतनी ज़बरदस्त सुपर हिट स्टोरी इसकी। तो चलिए शुरू करते हैं। Pakistan Zindabad, लेकिन क्रॉस लगा हुआ है इस पर। Pakistan Zindabad, पर पहले हमारा हिंदुस्तान जिंदाबाद। ये देख सकते हैं कवर पृष्ठ डोगा मल्टी स्टार विशेषांक एक मैग्नेट स्टिकर मुफ्त, स्पेक्टर स्टील, एंथोनी, परमाणु, तिरंगा, डोगा, शक्ति। पेश करते हैं Pakistan Zindabad. ये हमने क्या किया, डोगा, परमाणु, स्पेक्टर स्टील, तिरंगा, शक्ति, एंथोनी को मारकर अपने लिए कब्र खोद ली। अरे इससे अच्छा तो हम मर जाते। तुम ठीक कहते हो एनवायरो, आज तक इस सरजमी को हमारी नहीं इन्हीं की ज़रूरत थी। हाँ, क्योंकि इनकी छातियाँ गोली खाने के अभ्यस्त थीं। उनके पास थी वो दृढ़ इच्छा शक्ति जो मौत के रास्ते को बदलने की भी क्षमता रखती थी। हाँ हाँ, हम गोलियाँ चलाकर दूसरों की जानें ही ले सकते हैं, मगर एक भी गोली खुद खाने की हिम्मत नहीं रख सकते हमें। चुप करो, क्यों शोक मना रहे हो? मना रहे हैं हम इनकी मौतों का। हमें गोलियाँ चलानी तो आती है ना, बस इतना ही काफ़ी है। ये Multistar Comics के साथ साथ मल्टी स्टार सुपर विलेन भी है, कॉमिक भी है। कश्मीर विवाद की नींव हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बंटवारे के बाद रख दी गई थी और पाकिस्तान ने कश्मीर के एक बहुत बड़े भूभाग पर अपना कब्जा कर लिया था। आज ये क्षेत्र पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर पीओके कहलाता है। यहाँ से हिंदुस्तान की ज़मीन पर आकर गिरने वाले आतंकवाद के अंगारे इस बात का ऐलान करते हैं कि पूरा कश्मीर जल रहा है। कश्मीर सहित पूरे संसार को आतंकवाद व खौफ की भट्टी में झोंक देने वाले इस चिंगारी का नाम है खमीरा खान, जो अफगानिस्तान के कांधार में सुलग रही है। जिंग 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 जिंग। इस वक्त मैं अफगानिस्तान की सत्ता पलटवार और बागी नेताओं को यहाँ का शासन सौंप कर अपनी जीत का जश्न मना रहा हूँ जनरल, मगर इंशाअल्लाह आपका काम हो जाएगा, क्योंकि मेरा काम तो यही है। मैं अभी पीओ के स्थित अपनी ट्रेनिंग कैंप के एरिया कमांडर कसाई खान, कत्ल खान और जुल्म खान को यह आदेश देता हूँ कि हिंदुस्तान में इतनी सांप्रदायिक की आग लगा दो कि हर जगह दंगे भड़क उठें। दंगे भड़काकर दुश्मन देश की आंतरिक स्थिति खराब कर दो। गृह युद्ध की स्थिति पैदा करनी है और जिस वक्त हिंदुस्तान गृह युद्ध की आग में झुलसा होगा, उसी समय बॉर्डर पर जंग छेड़ दी जाएगी। भारत की आधी सेना गृह युद्ध नियंत्रण करने में लगी है, बाकी को पाकिस्तानी सेना अपने नियंत्रण में ले लेगी और कश्मीर पर चाँद सितारा फहराकर ये नारा बुलंद कर देगी, Pakistan Zindabad, Pakistan Zindabad, हमारा संगठन अल अल फ़ायदा जिंदाबाद, कश्मीर हमारा है। कसाई खान, हिंदुस्तान में अपनी गतिविधियों को तेज़ करना होगा और घुसपैठिए भेजने वाले होंगे। वहाँ के हिंदू मुसलमानों को एक दूसरे को खून का प्यासा बनाना बना देना होगा। शैतानियत, खलबली, आतंक, दहशत और चीखें मांगती है, लेकिन इंसानियत को चाहिए सिर्फ और सिर्फ शांति। आतंकवाद मुर्दाबाद, एकता जिंदाबाद, शांति हर ओर रहे। ट्रेन दिल्ली जा रही है, वहाँ शांति के मुद्दे पर बोट क्लब पर विशाल रैली निकाली जानी थी। हमें युद्ध नहीं शांति चाहिए। पाकिस्तान होश में आओ, कश्मीर को मत जलाओ, युद्ध नहीं नहीं, शांति हाँ हाँ। अरे ट्रेन क्यों रुक गई? इसे अहमद भिश्ती यानी मैंने रोका है, क्योंकि ट्रेन अब कहीं नहीं जाएगी। कश्मीर के लिए कोई हिंदुस्तानी आवाज़ ऊँची नहीं करेगा। कश्मीर के लिए कोई आवाज़ उठेगी तो हम उसे उठाएँगे। कश्मीर हमारा है। आधा कश्मीर तो हमने ले लिया, अब आधा और लेकर आएँगे। Pakistan Zindabad. आग लगा दो ट्रेन के इस कंपार्टमेंट को, छन्न खन्न। ये दंगाई हैं, इनका निशाना हम है। खिड़कियाँ बंद करो, खिड़कियाँ दरवाजे बंद करो। अगर ये लोग दंगाई हैं तो हमारा बचना मुश्किल है, क्योंकि ये कई हैं और सबके सब जुनूनी। अगर हम दरवाजे के अंदर से बंद कर लेंगे तो ये लोग कंपार्टमेंट में आग लगा देंगे और हम बाहर आ जाएँगे तो ये लोग हमारे टुकड़े टुकड़े कर देंगे। हे भगवान, बुआम कैसे टुकड़े टुकड़े कर डालेंगे। चम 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 चम, ये डोगा की ज़मीन है। चम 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 चम। जहाँ अपराध के लिए पैदा हुए जुनून के टुकड़े डोगा करता है। चम चम खनाक चम चम। आहा। गांधी की ज़मीन पर गोली चलाते वक्त खुद मेरे भी हाथ कांप जाते हैं, लेकिन इन शैतानों के टुकड़े करने के लिए मुझे वो जुनून इन्हीं से मिलता है जो मेरे खून में बंदूक को थामने की ताकत पैदा करता है। मैं मजबूर हूँ गोली चलाने के लिए। चम चम। और मजबूर कर दूँगा इन शैतानों को अपने घुटने टेकने के लिए इस ज़मीन पर। चम चम। आहा, घुटने तो अब तुम टेकोगे। हम जिहादी हैं, कुर्बानियों से नहीं डरते, कुर्बानियाँ देते हैं, जान देने जान लेते हैं और तेरी जान भिश्ती लेगा। मेरे शरीर पर बंधे बम देख, तीस सेकंडों में मेरे साथ साथ तू भी मौत के मुंह में चला जाएगा। अगर तेरे में हिम्मत है तो मुझसे दूर भाग कर दिखा। दूर तो तुझे जाना है अहमद भिश्ती, और बहुत दूर। खनाक। ओह, और वहाँ पर तुझे मैं भेजूँगा। आ चम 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 चम। तू कुर्बानी नहीं देगा अहमद भिश्ती, क्योंकि तू आतंकवादी है। तू यहाँ दंगा भड़काने आया था। तू तीस सेकंड से पहले डोगा के हाथों मरेगा। धम्प, मौत तुझे आ गई है। भाम भूम, और अपने क्रियाक्रम का इंतज़ाम तो खुद ही करके आया था। अब इस आग को फ़ौरन ही बुझाना होगा। चम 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 चम, फश, कलंग। बाहर क्या हो रहा है? कुछ समझ में नहीं आ रहा। कभी गोलियाँ चल रही हैं, कभी धमाके हो रहे हैं। हम तो झाँक कर भी नहीं देख सकते। आग भी शायद बढ़ रही है। शायद हम धीरे धीरे मौत के चंगुल में फंसते जा रहे हैं। ये देखो पानी, खिड़कियों के अंदर से पानी आ रहा है। आग लगाने वाले आग पर पानी नहीं डालते। इसका मतलब हम खतरे से बाहर हैं। खिड़कियाँ दरवाजे खोल दो। ओहो, बाहर डोगा है। डोगा मुसलमानों ने हमें मारने की कोशिश करी है। नहीं, ये आतंकवादी थे। आतंकवादियों का कोई मज़हब नहीं होता। मैंने इस, इन हत्यारे आतंकवादियों को ख़त्म करके कर दिया है जो पाकिस्तान को मजहबी उन्माद की आग में झोंकना चाहते थे। अगर हम ये कहेंगे कि हमलावर मुसलमान थे तो उनका उद्देश्य पूरा हो जाएगा, धार्मिक उन्माद फैल सकता है। कहो, ये आतंकवादी थे, सिर्फ आतंकवादी, जिनके पास स्वार्थ की शतरंज की वे सभी चालें थीं जो शांत पानी में कभी पत्थर मारकर खलबली मचा सकती थीं। निशाने पर दिल्ली थी। मंदिर आ गया फैटे, जल्दी फेंक। मैं तो पाकिस्तान से ही जल्दी में हूँ फौजे। सैटेलाइट की एक आंख हर वक्त दिल्ली पर खुली रहती है और इस आंख का सीधा संपर्क परमाणु से है। परमाणु कुछ लोग गतिविधि संदिग्ध है, उनको मंदिर के आगे कुछ फेंका है। मुझे उस स्थान के बारे में बताओ प्रोबॉट। वो चीज़ परमाणु के छक्के उड़ाने के लिए काफ़ी थी। ओह नो, मुझे इसे यहाँ से हटाना होगा, वरना दंगे और हैवानियत का ऐसा खेल शुरू होगा जिसका अंत लाशों का एक बड़ा स्कोर खड़ा कर देगा। ये लोग किस ओर गए हैं प्रोबॉट? दिल्ली में वारदात करने के लिए मोटरसाइकिल जैसी सवारी पर आना उनके लिए खतरनाक था, क्योंकि उसकी गति परमाणु की गति आगे सुस्त थी। अब यहाँ से दोनों सीधे जेल जाएंगे। स्वश, अरे अरे, उफ, गन निकाल। मगर इसे गोली कैसे मारूंगा? मगर इसे गोली मारूंगा तो बचेंगे हम भी नहीं। जरा नीचे देख। मैं नीचे नहीं देख सकता, इतनी ऊंचाई देखकर मुझे बेहोशी आ रही है। दिल्ली के एक दूसरे हिस्से में फैटे और फौजें अपना काम पूरा कर चुके हैं। हम लेट हो गए, बस अपना काम भी हो गया। इस गठरी के खुलने के बाद इस क्षेत्र में जो हंगामा मचेगा वह जल्दी नहीं थमेगा। जल्दी इसलिए नहीं थमेगा क्योंकि हम उसे थमने नहीं देंगे। तुम्हें थमना होगा। कोई छत पर कूदा है, धप। पागल है क्या? आसमान से चलती कार की छत पर कौन कूदेगा?
चकर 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 थम। मुझे ऐसा लगा जैसे कोई रॉकेट हमारी कार के ऊपर से गुजर गया हो। रॉकेट तो श्रीहरिकोटा के अंतरिक्ष स्टेशन से उड़ते हैं बेवकूफ़, और ये दिल्ली है। और बेचारा को क्या पता था जब तिरंगा रहता है वहाँ रॉकेट की ढाल, रॉकेट की तरह ढाल उड़ती है। सरुम चकर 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 उड़ती है और तुरंत वापस भी लौटती है। चकर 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 चकर। ये उड़न तश्ती सी कैसी चीज़ आ रही है? ये तो हमारी ओर आ रही है। ओहो, ये ढाल है। ये तो उड़ी थी, पर वो तो गई थी, ये तो आ रही है। ढाल की गति उन बेवकूफ़ों को पता नहीं था कि ये वो गई आने के लिए थी। ढाल की गति उनकी सोचों से कहीं ज़्यादा थी। खनाक ठक, कार संभाल, कार नहीं संभली, मगर स्थिति संभल चुकी थी। इंस्पेक्टर विनय, जो गठरी इन्होंने फेंकी थी उसमें यह था। ओह गॉड, अगर इन पर किसी की नज़र पड़ जाती तो ये शहर दंगों की आग में झुलस जाता। मंदिर और मस्जिद के पवित्र वातावरण को दूषित करने के कोई शहर में दंगा भड़काने की कोशिश कर रहा है। वहाँ ठीक समय पर मैं परमाणु के रूप में पहुँच गया। तिरंगा, थैंक यू तिरंगा, पर सावधान रहना, शायद ऐसी कोई कुचेष्टा और भी हो। घबराओ नहीं, मेरे अलावा परमाणु भी सतर्क होगा। आज तक प्रसारित ये खबर समूचे हिंदुस्तान को स्तब्ध करने के लिए काफ़ी थी, खुद चंदा को भी। चौबीस घंटों के अंदर अलकायदा अल-फायदा द्वारा ताजमहल को उड़ा देने की धमकी। ताजमहल सिर्फ हमारा ही नहीं, पूरे संसार का ऐतिहासिक गौरव है। इस खबर से पूरे हिंदुस्तान में तनाव तनाव फैल जाए, बदल जाएगा और कहीं ऐसा हो गया तो हिंसा का तांडव मच जाएगा। इस खबर के प्रसारण के बाद आगरा के प्रत्येक रास्ते पुलिस छावनियाँ नजर आने लगी। Welcome to Agra, police check post, वो भौं। पुलिस हेडक्वार्टर में सरगर्मी, ज़बरदस्त सरगर्मी थी। ज़मीन की ओर से इनकी ऐसी कोई भी कोशिश का हम मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं सर। ताजमहल के पीछे बहने वाली यमुना नदी में पीएसी के स्थान पर नदी पुलिस को तैनात कर दिया गया है। खतरा हवाई हमले का हो सकता है। हम कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते, इसलिए हवाई जा हवाई हमले से ताजमहल को बचाने के लिए हमने एक विशेष इंतजाम किया है। पुलिस उप महानिरीक्षक द्वारा किया गया विशेष इंतजाम था ये। 180 फुट से भी ऊंचे ताज को मिलिट्री रंग के कपड़ों से ढक दिया गया है ताकि आकाश में एक वह ऊंचा घास का टीला नजर आए। ऐसे बहुत से टीले हैं यहाँ पर। तीस साल पहले उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध के दौरान भी ताजमहल की सुरक्षा के लिए ऐसा कदम उठाया गया था। आतंकवादी आतंकवाद को आज़ादी की जंग का लिबास पहनाकर सारे संसार को विनाश की तरफ धकेल रहे हैं। इसका परिणाम खतरनाक होगा। ये कुछ भी कर सकते हैं क्योंकि ये मौत के डर से जीत चुके हैं। वी कसाई खान बोल रहा हूँ। अवैध रूप से तुम्हारे विमान निश्चित क्षेत्र में घुसते ही एयर ट्रैफिक कंट्रोल रूम में खलबली मचा चुके होंगे। तुम्हारे पास सोचने समझने का टाइम नहीं है मुश्ताक, तुम्हें बहुत जल्दी अपना काम पूरा करना होगा। ताजमहल को ढक दिया गया है जिससे वो मुझे दिखाई नहीं पड़ रहा है, लेकिन ताज में मौजूद हमारा आदमी फ्लेयर यानी तेज रोशनी छोड़ने वाले पटाखे का प्रयोग करके मेरा मार्गदर्शन कर रहा है। मुझे अपना विमान इसी जगह के से ऊँचे घास के टीले पर टकराना है, यानी ताजमहल पर। रोशनी का पटाखा क्यों छोड़ा तूने? यह लड़ाकू ताज की ओर आ रहा है, उसका निशाना ताज है। इसने उसको रोशनी का संकेत देकर ताजमहल की स्थिति के बारे में बताया। तड़ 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 तड़। एंटी एयरक्राफ्ट गन से लड़ाकू को उड़ा दो, हरी अप क्विक। शायद हमारे पास गन चलाने का टाइम नहीं है। प्रकाश की उस गति से आगे गन की गति कोई औकात नहीं थी। यह गन, यह गति तेज गति से जिस्म में शक्ति भरने बनते ही भर गई थी। सही समय पर मैंने दिल्ली से आगरा का आने का मन बनाया और मेरी आँखों के सामने घटना घट गई जिसने मुझे इस नियंत्रित इससे इसे नियंत्रित करने का अवसर दे दिया। दिल्ली एयरपोर्ट से चोरी किया गया ये लड़ाकू विमान अब ताज पर नहीं बल्कि आगरा से हज़ारों किलोमीटर दूर एंडीज पर्वत पर स्थित इस सक्रिय ज्वालामुखी पर लैंड करे लैंड करेगा। मेरा विमान आगरा से बर्फीले एंडीज पर्वत के ऊपर है। वो इस समय सक्रिय ज्वालामुखी की तरफ़ बढ़ रहा है। मैं हाँ पागल हो गए क्या? आगरा से एंडीज पर्वत, तुम्हारी नीयत खराब हो गई है। तुम मौत से डर गए हो, मैं तुम्हें गोली मार दूँगा। उसे गोली मारने का अरमान दिल में ही रह गया। वरुम कमांडोज की तो पलकें भी नहीं झपकी थी और खतरे के बाल साफ़ हो गए थे। देखते देखते विमान सहित गायब हो गई। कौन थी वो? आखिर थी कौन वो? नारी शक्ति की प्रतीक। शक्ति एक बार इसका नाम सुना था, आज देख भी लिया। मगर वो कहाँ गया है? वो कौन? ओहो, वो आतंकवादी जो विमान को ताज से टकराना चाहता था, उसे मैं बर्फीले एंडीज ज्वालामुखी में छोड़ आई हूँ। आ, कहाँ? एंडीज पर? आगरा से एंडीज? इम्पॉसिबल। ताजमहल हमारे देश का गौरव है। इसे खुले आसमान के नीचे चाँद की दूधिया रोशनी में नहाने के लिए खुला रखो। कोई बला इसे छूने नहीं पाएगी। निर्भय रहो। आगरा से एंडीज तक, हे भगवान, और हम एंटी एयरक्राफ्ट गन का ट्रिगर तक नहीं दबा पाए। राजनगर में इंस्पेक्टर स्टील की उंगली ट्रिगर पर कसने को तैयार थी। एम द टारगेट. ट्रक को आगे जाने से आगे जाने दो इंस्पेक्टर स्टील, इसमें मंदिर के शिलान्यास के पत्थर हैं। अरे ये क्या समझेगा हम भगवान के भक्त की भावनाओं को? ये तो स्टील का है, इसकी भावनाएँ स्टील की हैं। ये तो अड़ गया। शिलान्यास के पवित्र पत्थर को लेकर हम मंदिर की ज़मीन पर जाना ही है, तो फिर देखते हैं। तोड़ दो barrier, warn them, hold on. कहाँ है? मुझे किसी भी अप्रिय स्थिति को टालने के लिए गोली चलाने का आदेश है, क्योंकि तुम लोग जिस ज़मीन पर मंदिर बनाना चाहते हो वो विवादित है। ये मामला न्यायालय में विचाराधीन है। अगर तुम लोग वहाँ तक पहुँचे तो शहर की कानून एवं नागरिक व्यवस्था खतरे में पड़ जाएगी। लौट जाओ, बी अलर्ट। खतरे में तो तू पड़ेगा, क्योंकि तू हमारे रास्ते में कानून का रोड़ा अटका रहा है। शिलान्यास होकर रहेगा। टंग टनाक, स्कैन मोड, पिस्टल्स। बर, तुम लोग साधु नहीं हो, क्योंकि साधुओं के पास पिस्तौल नहीं होती। उफ, इसे कैसे पता चला?
Identity search mode. मेरी मेमोरी में दर्ज आतंकवादियों के हुलिये व उनके शारीरिक पहचान चिन्हों के मुताबिक ये तीनों आतंकवादी हैं और इनके नाम है रसूल, मेमन व अल्फांसे। और ये तीनों नाम मिलकर तुम्हारा नाम मिटा देंगे। जिंग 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 जिंग। Click click click. मैंने तो तुम्हारी गोलियाँ बर्दाश्त कर ली, अब तुम मेरे घूंसे को बर्दाश्त कर सकोगे या नहीं? तड़ाक, आहा। बेचारों को पता ही नहीं था कि उसका सामना लोहे के आदमी से हो जाएगा। हम लोग कार्यक्रम को शांतिपूर्वक था इंस्पेक्टर स्टील, लेकिन पता नहीं कब ये शैतान भीड़ में शामिल हो गए और भीड़ को भड़काने लगे और हमारा दुर्भाग्य कि हमें ऐसे लोगों से बच नहीं पाते। शायद कुछ दुश्मन ताकतें हैं इस वक्त शहर में दंगा भड़काने की ख्वाहिशमंद हैं। हम अपना कार्यक्रम फिलहाल स्थगित करते हैं इंस्पेक्टर स्टील, और हम इनके इरादों को कामयाब नहीं होने देंगे। तो फिर लौट जाओ। वाह, गजब की आंखें हैं, कपड़ों के नीचे छिपी पिस्तौल भी देख ली। वो आंखें नहीं कैमरे हैं, तभी तो कहते हैं इंस्पेक्टर स्टील के रहते राजनगर को कोई आँच नहीं आ सकती। Situation under control. राजनगर में स्थिति कंट्रोल में थी, मगर रूपनगर की सिचुएशन कंट्रोल के बाहर होने वाली थी। हिंदुस्तान में दंगा भड़काना सबसे आसान काम है, जानता है कैसे? बस कुछ कब्रें खोदनी पड़ेंगी। सुबह जब ये कब्रें खुदी हुई मिलेंगी तो मजहबी आपस में लड़ मरेंगे। हा हा ठाक। एक कब्र खुद रही थी और उस कब्र पर प्रिंस की करकराहट उस अनर्थ को बयां कर रही थी। काँव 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 काँव। उन करकराहटों में सर्वाधिक खलबली इस कब्र में मचती है, जैसे ज़मीन में लावा इकट्ठा होने पर वो ज्वालामुखी के रूप में फटकर बाहर आ जाता है, ठीक उसी प्रकार फटती है ये कब्र भी। कर और भला कब्र में रहने वाला इस जघन्य पाप को कैसे बर्दाश्त कर पाता? काँव काँव। ओह पागल कौवा, पर इसने हमारा, हमने इसका क्या बिगाड़ा है? तुम इंसानियत का बिगाड़ रहे हो और ये ना इसे मंजूर है ना मुझे। धाड़ आहा खचा काँव। तुझे ही मारकर इन्हीं मुर्दों में शुमार कर देंगे। तू मुझे मारकर मुर्दों में शुमार करेगा? हाँ हाँ, मुझे एंथोनी को। अरे इसे तो जरा भी दर्द नहीं हुआ, ऐसा लग रहा है छाती पर कुदाल नहीं फूल टांग रखा है। कुदाल भी नहीं लगी, खून भी नहीं निकला। भून दोष है, तर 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 तर, हा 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 हा। तूने सुना प्रिंस, ये मुझे मारकर मुर्दों में शुमार करेंगे। काँव। अपनी जान बचाना तो इनके लिए मुश्किल है और ये मुझे मारेंगे। खच्च आ। अरे कहाँ गया? मैं यहाँ हूँ, ये गन उठाने आया था और मुझे चलाकर मुझे चलकर यहाँ तक पहुँचने की ज़रूरत नहीं थी। यह मैं बिना देखे वहाँ से यहाँ कैसे पहुँच गया? पर तू तू डर क्यों रहा है? मुझे तो शक हो रहा है कि आतंकवादी हमें ये तुम जैसे शैतानों के लिए आतंकवादी मैं हूँ। काँव तर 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 काँव काँव। घबरा मत प्रिंस, जो कब्र इन्होंने थोड़ी बहुत क्षतिग्रस्त की है मैं उन्हें फिर से समतल कर देता हूँ।
रूपनगर की धरती पर प्रिंस और एंथोनी के रहते दंगा नहीं होगा। चल आ प्रिंस। पीओके स्थित कसाई खान ग्रुप में हड़कंप मचा था। ऐसा पहली बार हुआ है कि एक जगह पर नहीं बल्कि सभी जगहों पर दंगा एक्सपर्ट समझे जाने वाले आदमी दंगा करवाना तो दूर अपनी जानों से ही हाथ धो बैठे। कसाई खान गुस्सा मत कर, गुस्सा अकल को खा जाता है। तो क्या अपनी विफलताओं का विलाप करूँ? सुप्रीमो खमीरा खान को क्या जवाब देंगे? अगर यही हाल रहा तो जो करोड़ों रुपए इस ट्रेनिंग कैंपों में भेजा जा रहा है वो आना बंद हो जाएगा और ये हमारे लिए अच्छा नहीं होगा। भाई कसाई खान, भाई कलन खान, हमारे आदमियों की विफलता का कारण जानो। इस विफलता का कारण पाकिस्तान में देशभक्तों की कमी होना है। क्या बकते हो जुल्म खान, क्या हम देशभक्त नहीं हैं? हो, मगर रात के रक्षक डोगा, वंडरमैन परमाणु, 450 किलो स्टील के स्पेक्टर स्टील, नारी शक्ति के प्रतीक शक्ति, देशभक्त डिटेक्टिव तिरंगा और जिंदा मुर्दे एंथोनी जैसे नहीं। हम बंदूकों के तोपों में सिरी खपाते रहे, मगर उन लोगों ने ज़बरदस्त अतिरिक्त शक्तियाँ हासिल की हैं। अपराधी थर कांपते हैं उनसे। हर जगह कम वक्तों को पता नहीं कैसे पता लग गया कि हमारे आदमी गड़बड़ करने पहुँच रहे हैं। इससे पता लगता है कि उन कमीनों की नाक हमसे ज़्यादा सूंघती है। वो तो सूंघेगी, वो सब अंग्रेजी स्कूलों और कॉलेजों में पढ़े हैं। हम पाकिस्तानी मदरसों से आगे नहीं निकल पाए, तो फिर क्यों ना पहले इन सुपर हीरोज़ का इंतजाम कर लें। मैं सुप्रीमो खमीरा खान से बात करता हूँ। जिंग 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 जिंग। मैं किसी दुश्मन की तारीफ सुन लूँ तो मेरा भेजा आउट होने लगता है। दिल्ली के माफिया डॉन प्रिंसिपल के नेतृत्व में अंडरवर्ल्ड के चुने हुए शातिर सुपर विलेनों के लिए ये मीटिंग बेहद महत्वपूर्ण थी। मुंबई से पहेलियों का बादशाह काल पहेलिया, राजनगर से मशीनों का जादूगर मैकेनिक, रूपनगर से गुरुत्वा किंग भांजा, दिल्ली से मौसम किलर एनवायरो और खाना बदोश सर्कस मास्टर जोकर, इन सब का मैं यानी अपराध के स्कूल का प्रिंसिपल दिल्ली में स्वागत करता हूँ। तो फिर यहाँ तुम अपने आप को प्रिंसिपल मत कहो, ऐसा लग रहा है जैसे हम तुम्हारे स्कूल के विद्यार्थी हैं। तो फिर ठीक है, मैं अपने आप को प्रिंस कह लेता हूँ। नहीं, यह भी ठीक नहीं है, क्योंकि इस नाम में मुझे मुर्दे एंथोनी के शैतान को प्रिंस की याद आती है। बड़ा खतरनाक कुआ है। तुम अपने आप को प्रिंसिपल ही कहो और ये बताओ हमको यहाँ पर क्यों बुलाया है। हमें इतनी बड़ी सुपारी मिली है कि शायद हम जीवन भर गुनाह करके भी कमा नहीं पाते। हमें खमीरा खान से डोगा, परमाणु, तिरंगा, इंस्पेक्टर स्टील, शक्ति और एंथोनी को मारने का कॉन्ट्रैक्ट मिला है। ये लोग हमारे भी रास्ते काटे हैं। अभी तक तो हम अपने स्वार्थी खातिर इन पर जानलेवा हमला अटैक करते रहे, मगर अब अपने ही काम के लिए हमें करोड़ों डॉलर की कीमत भी मिल रही है। आप सभी कभी ना कभी किसी ना किसी समय इन हीरो से टकरा चुके हैं और इन्हें अपने हाथों से ख़त्म करके कस्में खा चुके हैं। इनकी ताकतों में कमियों के विषय में जानते भी हैं। मैं नहीं चाहता कि आप लोगों की अनुपस्थिति अनुमति के बिना इन हीरोज़ को मारूं, इसलिए आप सबको पर्सनली कॉल करके बुलाया है।
मुझे तो तुमने बुलाया ही नहीं प्रिंसिपल। वंडर वुमेन, तुम आ गई, तुम्हारा पता ही नहीं है किसी के पास, इसलिए मैंने सीएनएन पर तुम्हारे नाम संदेश छोड़ दिया था। सीएनएन क्राइम न्यूज़ नेटवर्क, जो कहीं भी अपराधी से जुड़ी इन्फॉर्मेशन रखता है। हाँ ठीक कहा, मैं कभी एक जगह पर नहीं मिलती, लेकिन मुझे सारे संसार की गतिविधियों की खबर रहती है, इसलिए सीएनएन द्वारा जैसी ही तुम्हारी मीटिंग का पता चला मैं यहाँ पर आ गई, क्योंकि मैंने जो सुपर हीरो कैप्चर प्रोग्राम बनाया है उसकी मदद से ये सुपर हीरो ऐसे ही मारे पकड़े जाएंगे जैसे सपेरा सांप पकड़ कर या या मार पकड़ कर या मार लेता है। ये सुपर हीरोज़ इन लोगों हम लोगों के लिए सुपर विलेंस हैं। इनके कारण अंडरवर्ल्ड का करोड़ों अरबों का नुकसान होता है, पर अब ये बचेंगे नहीं। प्लाम्प। अपने प्रोग्राम के बारे में तो कुछ बताओ वंडर वुमेन। बताऊंगी और दिखाऊंगी भी, क्योंकि प्रत्येक क्रस्टेशियन की आंख से मैंने कैमरे फिट किए हैं। क्रस्टेशियन क्लिक। वंडर वुमेन का जाल फैल रहा था। Have a good day Sheena, happy birthday to you. ओह परमाणु, तुम मेरा जन्मदिन कभी नहीं भूलते। परमाणु, तुम्हारी वर्दी खतरे में है। ओह, प्रोबाट का संदेश। अरे परमाणु सुनो तो। मगर परमाणु शीना की आवाज़ की हद से दूर जा चुका था। उस चोर ने सुनसान जगह पर तुम्हारी जीप में रखी तुम्हारी वर्दी चुरा कर पहन ली है। हालांकि मैं वर्दी को एहतियात से छुपा कर गया था। शरीफ आदमी रात को घर से बाहर नहीं निकलते, पुलिस टैक्स भरना पड़ेगा। शायद इसने पी रखी है या फिर पीने के लिए ही टैक्स मांग रहा है। पुलिस टैक्स ना दिया तो ये हमें अस्पताल टैक्स भरने के लिए मजबूर कर देगा। इसे रोकना होगा। कमबख्त मेरी वर्दी पहनकर पुलिस का नाम बदनाम कर रहा है। ये ये क्या है? सड़क चट रही है। अभी परमाणु उससे दूर था और कोई पास। कर ये ये क्या भला है? मुझे इसे बचाना होगा। हे भगवान! मोंटू भाग मोंटू। आ परमाणु पलक भी नहीं झपका पाया और बला जमीन में समा गई। ओह नो, इतनी जबरदस्त फुर्ती से वो उसके टुकड़े टुकड़े करने के बाद जमीन में समा गया है। लेकिन उसने वहां से भागे दोनों युवकों को छेड़ा तक नहीं। एक बार फिर सड़क के टूटने के स्वर आ रहे हैं। देखा आप सबने, ये क्रस्टेशियन था। इसे बनाने की प्रेरणा मुझे कैरेबियन केकड़े से मिली। केकड़ों के बारे में प्रसिद्ध है कि इनकी घ्राण यानी सूंघने की शक्ति बहुत तीव्र होती है। इसके दो चिमटों यानी पिम्पर्स पर संग गंध संवेदी रोए लगे होते हैं। मेरे बनाए केकड़े यानी क्रस्टेशियन रोबोटिक हैं तथा इनके पृष्ठन पर कृत्रिम गंध भरी जाती है। फिर ये स्वयं ही उसकी गंध और सभी स्रोतों तक पहुंचकर उसे नष्ट कर देते हैं। मैंने ऐसे हर क्षेत्र में हाई क्रस्टेशियन छोड़ दिए हैं जहां सुपर हीरोज़ सक्रिय रहते हैं और इन्हें सुपर हीरोज़ की गंध सुंघा दी है। अब ये जहां भी क्रस्टेशियन को सुपर हीरोज़ की गंध मिलेगी वे वहाँ पहुंचकर उन सुपर हीरोज़ के टुकड़े टुकड़े कर देंगे। जैसे दिल्ली में एक क्रस्टेशियंस को परमाणु और तिरंगा की गंध सुंघाई गई है, मुंबई में डोगा की, राजनगर में स्टील की।
अब ना तो ये सुपर हीरो ज़मीन में छिप सकते हैं, ना ही समुद्र में। क्रस्टेशियन उन्हें कहीं भी खोद निकालेंगे। ये तो नायाब चीज़ बनाई है तुमने। वंडर वुमैन, तुमने, तुम्हें सुपर हीरोज़ की गंध मिली कहाँ से? मैं कई दिनों से सुपर हीरोज़ के क्षेत्रों की खाक छान नहीं थी। अभी हाल ही में जब सुपर हीरोज़ अपने क्षेत्र में दंगा रोकने पहुँचे तो मैंने सभी सुपर हीरोज़ की गंध पाली। कमाल है, तुमने तभी क्यों नहीं पकड़ा या ख़त्म कर दिया? इससे मेरे क्रस्टेशियन की योग्यता का पता कैसे चलता? और जब तक क्रस्टेशियन पूरी तरह तैयार नहीं हैं हुए थे, फिर मैं उन्हें खामखाई मुफ्त में क्यों पकड़वाती? एक बात समझ में नहीं आई, क्रस्टेशियन ने उस पुलिस वाले को क्यों मार डाला? ये तो तय है कि मरने वाला साधारण इंसान था। वह परमाणु होता तो एक तो वो इतनी आसानी से न मरता, दूसरे क्रस्टेशियन भी पिंसर्स में भरी गंध के स्रोत को तबाह करने के बाद वापस लौटा था, जबकि वो अभी भी अटैक कर रहा है। उसके इर्द गिर्द उसे क्रस्टेशियन को परमाणु की गंध मिली होगी। उसे जहाँ भी हल्की सी गंध मिलेगी वह उस चीज़ या प्राणी को काट पीट डालेगा। देखो वह उस जीप पर टूट पड़ा है। परमाणु भी देख रहा था उस दिल दहला देने वाले दृश्य को। इस खौफनाक केकड़ा मेरी जीप के टुकड़े टुकड़े कर रहा है। परमाणु कुछ कर पाता उससे पहले ही क्रस्टेशियन वापस ज़मीन में समा गया। क्या भला है, किस फुर्ती से सड़क को चीर कर बाहर आता है और अपना काम करके सेकंडों में फिर से वापस लौट जाता है। लेकिन इसका निशाना कौन है? शायद मैं, क्योंकि पहले इसने उस व्यक्ति पर आक्रमण किया जिसने मेरी वर्दी पहनी हुई थी, फिर मेरी जीप पर। ओहो, लेकिन मुझे ये इस वक्त सूंघ नहीं पा रहा है, शायद इसलिए क्योंकि मैं हवा में हूँ। इसका मतलब इसे मेरी गंध जहाँ भी मिलेगी ये वहीं पर पहुँच तबाही मचा देगा। ये मेरे घर, ऑफिस कहीं भी पहुँच सकता है। ये मुझे विनय या परमाणु किसी रूप में खोज लेगा। यहाँ से भी सबसे पास शीना का घर है, जहाँ से मैं थोड़ी देर पहले आ गया था, या फिर मेरा पुलिस स्टेशन। अब इसका हमला इन दोनों जगहों में से एक पर होगा। इन दोनों स्थानों पर वह हमला उसी सूरत में नहीं करेगा जबकि उसे परमाणु की पूरी गंध सड़क पर ही मिल जाए। पर ओहो, ये यहाँ पहुँच गया। मेरा अनुमान ठीक निकला। Police station. कर ओहो, ये मेरी ओर देख रहा है। मेरे परमाणु प्रहार इस तक पहुँच पाएंगे या नहीं? स्क्रीच। परमाणु के स्टेशन तक पहुँच पाती इससे पहले ही वो वापस ज़मीन में समा गया। इसे मेरी गंध मिल चुकी है। अब वो ज़मीन के नीचे से मेरी ओर बढ़ रहा है और किसी भी पल मेरे टुकड़े टुकड़े कर देने के लिए मुझ पर झपट पड़ेगा। मुझे ये जगह छोड़नी होगी। ओफ, फुश। उड़ना कभी कभी घातक हो सकता है और आज पहली दफ़ा ये मालूम हुआ था। क्योंकि क्रस्टेशियन से टकराने जाने के कारण उसकी उड़ने की दिशा परिवर्तित हो गई थी।
और गति में होने के कारण वो सीधा आकर ज़मीन से टकराया। धाड़! परमाणु को अपना दिमाग चकराता सा महसूस हुआ, क्योंकि वो जानता था कि अपने, उसे अपने मस्तिष्क को नियंत्रण में रखना ज़रूरी है, क्योंकि एक भी पल चूक उसका काम तमाम कर देने के लिए काफ़ी थी। मुझे सड़क पर कंपन का एहसास हो रहा है, यानी कि इस वक्त वह केकड़ा ठीक मेरे नीचे है और सड़क फोड़कर मुझ तक पहुँचने की कोशिश कर रहा है। मेरे पास उड़ने के लिए सीधा होने का समय नहीं है। ओ गॉड, वो मेरी मौत बनकर मुझ पर झपटने वाला है। उफ उफ उफ। इससे बचाव का एक ही तरीका है कि मैं इस पर प्रहार करूँ, मगर ये खुद, मगर मुझे खुद पर प्रहार करने का अवसर दे तभी ना। फ़िलहाल तो मुझे इससे जान बचानी मुश्किल हो रही है। कर क्योंकि अब यह जीप मेरी गंध पालेगा और जीप पर आक्रमण करेगा, लेकिन मैं जीप को नीचे से गोली की रफ्तार से दौड़ा सकता हूँ। जुर्म। अब यह जीप मेरी तरफ उसी परमाणु पावर से दौड़ेगी जिस तरह से मैं उड़ता हूँ। ये कहना ठीक होगा कि इस वक्त मैं उड़ रहा हूँ और मेरी जीप इस को इसकी गति मिली हुई है, लेकिन मैं ज़्यादा समय तक इसे दौड़ा नहीं सकता क्योंकि केकड़े की गति भी कम नहीं है। वो ज़मीन के नीचे से मेरा पीछा कर रहा होगा। बाल बाल बचा। कर उसी पल वायु में एक ज़बरदस्त सरसराहट पैदा हुई और यह सरसराहट तिरंगा की ढाल की थी। भड़ाक! धारदार शक्तिशाली ढाल की। तिरंगा! परमाणु संकट टल गया है, अब नीचे आ जाओ। मैंने सही समय पर तुम्हें संकट में फंसे देख लिया था। अपनी ढाल फेंक कर उस केकड़े का काम तमाम कर दिया। उफ, ये क्या? स्क्रीच। उन तीव्र किरणों में नहाए पर तिरंगा और परमाणु दोनों पल भर में गायब हो गए कि हम केकड़े के एक और जाल में फंस गए हैं। परमाणु तिरंगा उस केकड़ा मानव से निकली तरंगों से गायब हो गए हैं और वो केकड़ा मानव भी। अपराधी गुट चौंक उठा था। वे दोनों कहाँ गए? मेरे क्रस्टेशन की यही तो विशेषता है। अगर वो सुपर हीरोज को ना मार पाए तो खुद उनके हाथों नष्ट हो जाए तो उसमें तीव्र ट्रांसमेटिक रेज निकलेंगी और सुपर हीरोज को वहाँ से गायब कर देंगी। मेरी विशेष कैद में इस क्रस्टेशन को मैंने तिरंगा और परमाणु की गंध भरी थी और संयोग से दोनों एक समय में ही उसकी रेंज में आ गए, रेंज के दायरे में आ गए। हा हा हा। मुंबई में डोगा को मिली वह पहेली, मुँह में दबाकर क्या लाया है मोती? नींद आए तो आँख ऊँघती है, केकड़े की नाक कुत्ते को सूंघती है, ना समझ पाए तो मौत ढूंढती है।
ये तो कोई पहेली है और पहेलियों को पूछता है काल पहेलिया। उसने मुझे ये पहेली क्यों भेजी? क्या मतलब है इस पहेली का? शैतान फिर कोई जाल बुनना है क्या मेरे खिलाफ? ओ वो क्या मोती क्या हूँ? ये तो केकड़े जैसा है। और वो पहेली, ये केकड़ा सिर्फ यहाँ सिर्फ एक कुत्ते को मारने तो नहीं आया होगा। कड़र। इस पहेली के अनुमान से क्या वो कुत्ता मैं हूँ? कालू तो मुझे कुत्ता ही कहता है। केकड़े की नाक कुत्ते को सूंघती है, यही पहेली थी। यानी मेरी गंध उस कुत्ते के पास से आया होगा और मेरे भ्रम में उसे मार डाला और फिर ज़मीन में समा गया। मगर अब मुझे फिर से सूंघता हुआ ठीक इसी जगह से निकलेगा। कड़र। और जहाँ इसका खुद सामना मौत से होगा। बूम। केकड़ा तो मारा गया, लेकिन लेकिन यह क्या हो रहा है? क्रस्टेशियन के नष्ट होते ही डोगा भी उन ट्रांसमेटिक रेज का शिकार होकर गायब हो गया था। राजनगर में भरे बाजार में मची सनसनी। इंस्पेक्टर स्टील को एक किस बला ने जकड़ लिया है। इंस्पेक्टर स्टील की आंखों के स्थान पर लगे हाई स्पीड कैमरे घटनास्थल का पूरा ब्यौरा विशेष कंप्यूटर चिपों के जरिए उसके ह्यूमन ब्रेन तक पहुंचाते थे। इंस्पेक्टर स्टील के स्टील पर पुर्जों को काट देने के लिए क्रस्टेशियन के जरूर पसीने छूट गए होंगे। आकाश में ठीक इंस्पेक्टर स्टील के सिर के ऊपर नजर आया वह विशेष हेलीकॉप्टर जिस पर कोई पायलट नहीं, जिसे कोई पायलट नहीं चलाता था। फट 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 फट। इस हेलीकॉप्टर को इंस्पेक्टर स्टील अपने कंट्रोल पैनल का बटन दबाकर जहां चाहता था वहां बुला सकता था। फट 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 फट। यह हेलीकॉप्टर उसकी फाइट मशीन का भी था। क्लम्प। इंस्पेक्टर स्टील की लगातार उसे निर्देश दे रहा था। हेलो कंट्रोल रूम, सभी पीसीआर ध्यान दें, नीचे सड़क खाली करें, नो ट्रैफिक नो क्राउड। पलक झपकते ही तेज झटके से साथ इंस्पेक्टर स्टील का भारी शरीर क्रस्टेशियन के शरीर के साथ आकाश में उड़ता चला गया। फट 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 फट। I want to crush you robo crap. Clump. I want to crush you robo crap. Inspector Steel कहाँ गया? स्क्रेच। और ये सफलता वंडर वुमेन के नाम पर गई थी। ये कब्र एंथोनी की थी और कहते हैं कि इस ओर बढ़ने वाला किसी भी खतरे को भांप लेता था। प्रिंस की कौवी निगाहें काँव काँव, और जब तक उसकी कर्कराष्टें असामान्य हो जाती हैं। और आज मुर्दे का संपूर्ण अस्तित्व खतरे में था, क्योंकि क्रस्टेशियन के लिए ज़मीन में दबे मुर्दे को टुकड़े टुकड़े कर डालना ज़्यादा मुश्किल नहीं था। लेकिन प्रिंस की कर्कराष्टों ने मुर्दे की नींद भंग कर दी थी। वो हड्डियां टूटने से पहले ही कब्र फोड़कर बाहर आ गया था। कर मगर मौत उसे पकड़ चुकी थी।
प्रिंस की घबराहट को एंथोनी समझ गया था। घबरा मत प्रिंस, इसकी पकड़ से छूटना मेरे लिए एकदम आसान है। काँव काँव, क्योंकि जहाँ भी मेरी निगाहें देखती हैं मैं वहाँ तक टेलीपोर्ट हो सकता हूँ। बड़ी तीव्रता के साथ एंथोनी अपना स्थान छोड़ा और इसे ज़मीन के नीचे मेरी उपस्थिति का पता लग रहा है। कर क्रस्टेशियन वापस ज़मीन में समा गया, लेकिन समझने वाली बात यह है कि इसे किसने भेजा है और ये मेरी कब्र तक कैसे पहुंच गया। ये धरती कांप क्यों रही है? लेकिन अब ये वापस ज़मीन के अंदर नहीं जाएगा। मैं इसे ज़मीन से भी खोद कर भड़ाम निकालूंगा। क्रस्टेशियन को ख़त्म करने में एंथोनी ने सफलता प्राप्त कर ली थी, लेकिन ट्रांसमिट रेज में एंथोनी के साथ साथ प्रिंस भी आ गया। कांव, ओहो ओहो। चंदा उस समय अपने बेड पर थी। कड़ ओह नो, ये क्या खतरा? पलक झपकते ही बदल गई शक्ति में। प्लैंग, तू जो भी है बचेगा नहीं शैतान। ओहो, ये तो रोबोट है। स्क्रिच, मैं अपनी प्रचंड ऊष्मा से पिघला दूंगी। शक्ति ने अपनी ओर से इसे ख़त्म करने में कोई भूल नहीं की थी, लेकिन दरअसल यही उसकी सबसे बड़ी भूल थी। ओह, इसके शरीर पर तो कुछ अदृश्य किरणें निकल रही हैं जो मुझे कहीं और ट्रांसमिट कर रही हैं। स्क्रिच। और ये है क्रस्टेशियन की सफलता का सबूत। अरे वाह, एंथोनी के साथ प्रिंस भी आ गया। ये सीन देखकर मेरा मन कोई गीत गाने को कर रहा है। चंदा मामा दूर के, पुए पकाए पूर के, आप खाए थाली में, मुन्ने को दे प्याली में। तुमने तो कमाल कर दिया वंडर वुमेन। ये जिंदा हैं या मर गए हैं? अगर जिंदा हैं तो इन शैतानों को फ़ौरन पहले से फ़ौरन से पहले समाप्त कर दो, वरना कहीं ये होश में आ गए तो हम होश में रहना भूल जाएंगे। ये शक्ति तो इस पिंजरे को पल भर में पिघला देगी। ऐसा नहीं होगा जोकर, क्योंकि इस वक्त इनके मस्तिष्क एट स्टन किरणों के प्रहार से जाम हो चुके हैं। ये अपनी अब मेरी इच्छा के बिना होश में नहीं आएंगे और मैं इन्हें इसी अवस्था में बरमूडा ट्रायंगल जैसी रहस्यमय जगह पर भेज दूंगी, जहाँ से आज तक कभी कोई वापस नहीं लौटा। कमबख्त डोगा को तो मैंने अपने हाथ से मारना चाहता था, इसलिए उसे सावधान करने के लिए चुपके से पहेली भेजी थी। मैंने कुत्ते के हाथ पहेली भेजी थी, फिर भी नहीं बचा। दिल कर रहा है कि स्पेक्टर स्टील का पुर्जा पुर्जा अभी जाकर बिखेर दूं। सब्र करो मैकेनिक, सब्र करो। मेरा काम ख़त्म हुआ। मेरा हिस्सा मेरे स्विस बैंक अकाउंट में तुरंत पहुंच जाना चाहिए। अरे कहाँ चली गई? अभी तो तुम्हें हमारे जश्न में हमारे साथ शामिल होना है। ओहो, चली गई। वंडर वुमन के जाते ही चेयर। संपूर्ण अपराध जगत के लिए आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि सुपर हीरोज़ के कांटे निकालने के बाद अब बची है सिर्फ पुलिस। तो पुलिस भला हमारा क्या बिगाड़ लेगी? हा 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 हा। हाँ, कानून तो हमारी जेब में रहता है, निकाल कर दिखाऊं क्या? डोगा मर गया, ये तो अच्छा नहीं हुआ।
अब मैं खमीरा खान से पैसों की बात करता हूँ। खमीरा खान, तुम्हारा काम हो गया, अब हमारे पैसे हमें मिल जाने चाहिए। इतनी भी जल्दी क्या है प्रिंसिपल साहब, हिंदुस्तान पर चाँद सितारा तो फहराने दो। क्या मतलब? मतलब आईने की तरह साफ है। अब जगह जगह हम दंगे फसाद भड़केंगे और रोकने वाला कोई नहीं होगा, क्योंकि सुपर हीरोज़ मारे जा चुके हैं। अंग्रेज व्यापार करने भारत आए थे तो पूरे कश्मीर पर छा गए थे। कश्मीर के रास्ते हम हिंदुस्तान में प्रवेश करेंगे और पूरे हिंदुस्तान पर छा जाएँगे। हिंदुस्तान पर हमारा राज होगा। हम तुम्हें अपराध करने की छूट देंगे, तब जितना चाहो पैसा कमाना, जितना चाहो कत्ल करना। हम तुम्हें बाकायदा लूट और कत्ल का लाइसेंस देंगे। कोई भी हिंदुस्तानी सुख की सांस ले, ये हमें मंजूर नहीं। Pakistan Zindabad. हा हा हा। प्रिंसिपल के तन बदन में आग लग गई। धोखेबाज, कमीना, विश्वासघाती। खड़ाक। तुम्हारी हालत देखकर रसगुल्ला मेरे गले में अटक गया। प्रिंसिपल, क्या हुआ, जल्दी बताओ। प्रिंसिपल ने बताया तो जोकर की एक शक्तिशाली चोट का पहेलिया के गले पर अटकी। उगल दे काल पहेलिया, रसगुल्ला उगल दे। चटाक। हम्फ। इतनी बड़ी सुपारी मिली थी, अब मनाओ जश्न, मनाओ मनाओ। खनाक। मुझ पर गुस्सा मत करो मैकेनिक, हम अपराधी हैं। हमारा ध्येय पैसा कमाना है, क्योंकि पैसा ही हमारी ताकत है। पैसे के लिए हम कुछ भी कर सकते हैं, इसलिए सुपर हीरोज़ की सुपारी हमने ली थी। लेकिन खमीरा खान की ये धोखेबाजी बहुत महँगी पड़ेगी। खमीरा खान सारे हिंदुस्तान में दंगों की आग भड़काकर देश की हालत पतली कर देना चाहता है, और जो उन्हें रोक सकते थे उन्हें हमसे हमारी मदद से मरवा दिया। जरा सोचो, जब पूरा देश दंगों व युद्ध की आग में जल उठेगा तो बड़े बड़े व्यापारियों का धंधा चौपट हो जाएगा, पूरी इकॉनमी गड़बड़ा गड़बड़ा जाएगी। ऐसे में हमें हफ्ता कौन देगा? ये हमने क्या किया, डोगा परमाणु स्पेक्टर स्टील तिरंगा शक्ति एंथोनी को खामखा मरवा दिया, क्योंकि कम से कम ये सुपर हीरोज़ के अंदर की स्थिति तो बिगड़ने से बचाते, बॉर्डर पर मिलिट्री संभाल लेती। वंडर वुमन से तुरंत कांटेक्ट करो, शायद उसने अभी उन्हें बरमूडा ट्रायंगल मरने के लिए ना भेजा हो। पर उससे कांटेक्ट कहाँ करें, कम वक्त अपना पता भी तो छोड़कर नहीं जाती। ओहो, आज पता चला कि ये सुपर हीरोज़ देश के वो हथियार हैं जो हम पर तय होने के बावजूद भी हमारे फ़ायदे के लिए चलते थे। हमने वो हथियार ही तोड़ डाले। तुम ठीक कहते हो जोकर, आज इस सरजमी को हमारी नई सुपर हीरोज़ की ज़रूरत है, लेकिन हम खमीरा खान की यहाँ एक नहीं चलने देंगे। लेकिन जब हम डोगा परमाणु स्टील वगैरह कुछ नहीं बिगाड़ पाए तो उसका क्या बिगाड़ेंगे और कैसे बिगाड़ेंगे? बताता हूँ। अपराधियों और सुपर हीरोज़ में एक बहुत बड़ा फ़र्क होता है एनवायरो। मैं खुद अपराधी होते हुए आज ये सच्चाई कबूल करता हूँ कि हम भले ही कितने बड़े फन्ने खां क्यों ना हों, लेकिन हम डरते हैं। हाँ, हम मौत से डरते हैं। हम जो कुछ भी करते हैं अपनी ज़िंदगी के लिए करते हैं, उसे ऐशोपूर्ण बनाने के, बिताने के लिए करते हैं।
जबकि सुपर हीरोज की आर पार की लड़ाई लड़ते हैं, उन्हें मौत का डर नहीं होता। उनकी रग रग में अपराध से लड़ने का जुनून होता है। यही वो जुनून है जो हमारी लाख कोशिशों के बावजूद शिकस्त का मुँह देखने पर मजबूर कर देता है। हमें अपने अंदर ऐसा जुनून पैदा करना होगा। कुछ समय के लिए हमें भूल जाना होगा डियर्स कि हम अपराधी हैं। हमें याद रखना होगा कि हम सुपर हीरोज़ हैं, डोगा, परमाणु, स्टील, एंथोनी जैसे हीरो। हमें अपने अंदर ये जज्बा पैदा करना होगा कि हम उनका मुकाबला करेंगे और उनके छक्के छुड़ा देंगे। प्रिंसिपल ठीक कहता है, अगर ये धरती हमारी भी तो है, भले ही हम भारत माँ के निकम्मे बेटे सही, मगर माँ तो माँ होती है, निकम्मा ही सही, बेटा तो बेटा ही होता है। माँ मुश्किल में हो तो वो भी हमारी छाती से उस मुश्किल से टकराने के लिए आगे कर देते हैं। यानी अब मुझे अपना नाम सुपर हीरो की तरह एनवायरो की जगह परमाणु की तरह एनवाणु रख लेना चाहिए। टन टन टनाक, मजाक छोड़ो तो फिर ये चीयर्स अपनी उस सफलता के लिए जो हमें देशभक्त सुपर हीरोज़ बनकर हासिल होने वाली है। कसाई खान, जुल्म खान व कत्ल खान के लिए खुशी के रास्ते खुल गए थे। मारे गए सारे के सारे। हाँ हाँ, अब देखें कौन बचाता है हिंदुस्तान को जलने से। ऐसी आग लगाऊँगा कि बुझाए नहीं बुझेगी। जल्दी वहाँ नारा गूंजेगा ये नारा, Pakistan Zindabad, Pakistan Zindabad. थोड़ी देर बाद एलओसी पर भारतीय फौजियों का ध्यान बटाने के लिए पाकिस्तानी फौजियों ने कवरिंग फायरिंग शुरू कर दी और ये फायरिंग तब तक जारी रहेगी जब तक तुम लोग भारतीय सीमा में घुसपैठ नहीं करते। आगे बढ़ो, ये जंग आज़ादी है, इसे हम जीत कर रहेंगे। कश्मीर हमारा था, हमारा है, हमारा रहेगा। हा हा। कसाई खान पूरी तरह से दिल खोलकर हंस भी नहीं पाया था कि कसाई खान you are under arrest. क्या मतलब, तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया क्या? मुझे गिरफ्तार करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? जनरल से मेरी बात कराओ। जनरल से समझाया, स्थिति गंभीर थी। बात समझने की कोशिश करो कसाई खान। पिछले दिनों दिल्ली, राजनगर, मुंबई, ताज इत्यादि जगहों पर दंगे की जो चेष्टाएँ तुम्हारे ग्रुप ने की हैं, उनको भारत सरकार के साथ साथ पूरी विश्व कड़े नज़रिए से देख रही है। सारा दोष हम पर है। अमेरिका को हम पर भारी दबाव है कि हम इस आतंकवाद को रोकें और जिम्मेदार आतंकवादियों को पकड़ें। अमेरिका जैसी महाशक्ति को हम नाराज़ करने की स्थिति में नहीं हैं। हम पूरे विश्व को दिखा देना चाहते हैं कि हम भी आतंकवाद के खिलाफ हैं, इसलिए तुम्हें तुम्हारी गिरफ्तारी ज़रूरी है। मामला ठंडा पड़ते ही हम तुम्हें भाग जाने का अवसर देंगे कसाई खान, पर फिलहाल तुम गिरफ्तारी की की कार्रवाई में कोई अड़चन मत डालो। फिर बाकी का काम देखने के लिए जुल्म खान और कत्ल खान तो वहाँ है ही। ठीक है जनरल, लेकिन जल्दी। तुमने कुछ सुना कत्ल खान? भारी अमेरिकी दबाव के कारण कसाई खान को भारत को सौंप दिया गया है। वहाँ उसके साथ कुत्ते जैसा सलूक होगा। धोखा, जनरल ने हमारे साथ धोखा किया है। खमीरा खान से बात करनी पड़ेगी। खमीरा खान गुस्से में फुंकार उठा। जनरल को तो मैं बाद में देखूंगा, पहले अमेरिका को देखूंगा। तुम घबराओ मत।
जुल्म खान, कल का दिन अमेरिका में हमेशा याद किया जाएगा। कल कुछ ऐसा होगा कि अमेरिका का ध्यान पाकिस्तान की तरफ से हट जाएगा, क्योंकि अब जब वह अपने घर में आग लगी हो तो पहले उसे बुझाया जाता है। वरुम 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 ब्रूम। और महाशक्तिशाली देश एक महानगर को लगा आतंकवाद का ये घाव जिसे पूरी दुनिया के लिए दाग बन गया। ये वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का ये अटैक था जो नागराज अमेरिका कॉमिक्स में भी दिखाया गया था, जो हमारे चैनल पे अपलोड है। नागराज कॉमिक्स की प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। वो भी आतंकवाद की यात्रा पे निकला था, जिसका परिणाम क्या होगा यह कोई नहीं जानता था, सिवाय खमीरा खान के, जो उस वक्त अपनी भूल पर पछता भी नहीं सकता था, जब अमेरिकी जंगी बेड़े ने, जंगी जहाज़ों ने उसकी तलाश में उसके ठिकानों पर ज़बरदस्त गोलाबारी की। बूम बड़ाम boom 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 boom, हर तरफ आग और धुएं का साम्राज्य छा गया। विकट स्थिति पैदा हो गई थी। अमेरिका की बिजनेस टावरों को उड़ाने का वार उल्टा पड़ा। जुल्म खान, यहाँ सब कुछ तहस नहस हो गया। मैं अमेरिकी ग्रीन बेरेटर्स, रेंजर्स और डेल्टा फोर्स से घिर कर घिर आया हूँ। अफगानिस्तान पहुँचने से के लिए अमेरिकी सैनिकों के पास एक ही रास्ता है, वो है पाकिस्तान। और वे लोग यहाँ पर आने के लिए पाकिस्तान की ज़मीन और आकाश मार्ग का प्रयोग कर रहे हैं। किसी भी तरह से ये रास्ते बंद करने होंगे और इसका सबसे अच्छा तरीका है हिंदुस्तान पाकिस्तान युद्ध। अगर युद्ध भड़क उठता है तो अमेरिकी सैनिक पाकिस्तान की ज़मीन का प्रयोग नहीं कर पाएंगे। मेरे लिए पाकिस्तान भागने का रास्ता खुल जाएगा। लेकिन जनरल इन हालत में युद्ध करने के लिए तैयार नहीं है। कुछ ऐसा करो कि इस युद्ध की शुरुआत हिंदुस्तान की ओर से हो, मगर जो करना जल्दी करो। मेरा पाकिस्तान पहुंचना बहुत ज़रूरी है। बाहर हर ओर टैंक गड़गड़ाहट गूंज रही है। अमेरिकी सैनिक कुत्तों की तरह यहाँ के चप्पे चप्पे पर मुझे सूंघते फिर रहे हैं। काम हो गया खमीरा खान, काम हो गया समझो। और फिर कत्ल खान, ये लो भारतीय संसद का नक्शा और प्लान, इसे दिल्ली स्थित अपने साथी खूंखार खान को फिक्स कर दो। उसकी वैज्ञानिक शक्तियाँ हमारे कब काम आएंगी। ये घटना एक ऐसी कार्रवाई होगी, हिंदुस्तान इसका जवाब युद्ध में ही देगा, युद्ध में ही देगा। इसके अलावा ही पूरे हिंदुस्तान में और क्या क्या होगा ये तुम देखते जाओ। कोई भी सुरक्षा व्यवस्था तभी तक सुरक्षित मानी जाती है जब तक उसकी कमियों को ड्रिल बनाकर उसमें सुराख ना कर दिया जाए। इन्वर्टर का सामना नहीं कर पाओगे तुम। पूरे विश्व में सबसे बड़ी सनसनीखेज खबर दूसरी नहीं हो सकती थी। सुपर पावर से लैस इन्वर्टर ने संसद की सुरक्षा व्यवस्था को भेद कर लगभग पाँच सांसदों को बंदी बनाया। उसकी मांग दिल्ली के तिहाड़ जेल में बंद खूंखार आतंकवादी कसाई खान की रिहाई। देश के उन पचास जनप्रतिनिधियों की सुरक्षा के लिए कसाई खान की रिहाई के आदेश जारी हो गए। अब कसाई खान दिखाएगा तुम्हें अपना कसाईपन। हाँ हाँ, जल्दी आओ कसाई खान, तुम्हें पी I P O के पहुँचना है। आ रहा हूँ खूंखार खान।
कसाई खान की रिहाई सूचना इन्वर्टर तक पहुँच गई। हमारा एक काम हो गया इन्वर्टर, अब तुम वहाँ जमकर आतंक फैलाकर बाहर निकलना है। इतनी तबाही मचाओ कि भारत के लिए जवाब में युद्ध करना ज़रूरी हो जाए। इन्वर्टर के हाथों विद्युत चिंगारियाँ छूट निकली। हा हा, बोलो Pakistan Zindabad. ओफ किर्र। बस तू अपनी जबान बंद को लगाम दे इन्वर्टर, क्योंकि चंदा मामा का ये भांजा तुझे एक अच्छी सी पोएम सुनाएगा। धड़। चंदा मामा से प्यारा मेरा मामा, मेरी मम्मी का प्यारा मेरा मामा। अब तू देख मेरा चंदा मामा अपनी गुरुत्वाकर्षण शक्ति से मदद से कैसे करता है। कर मेरा चंदा मामा मेरे हाथों में अपनी गुरुत्व शक्ति भर देता है और इस शक्ति से मैं एक करके चीज़ उठाकर तुझ पर दे दे कर मारूँगा। धड़। यही मौका है, बाहर निकल लो। लेकिन ये भांजा कौन है? हम तो सोच रहे थे तिरंगा या परमाणु में से कोई आएगा इस मुसीबत से निपटने। तुझे तेरे चंदा मामा के पास ही पहुंचा देता हूँ। हाँ हाँ, मेरे शरीर के चारों तरफ गुरुत्व कवच है जो तेरी इस बिजली को मुझ तक नहीं पहुँचने देगा। इन्वर्टर। चंदा मामा दूर के पुए पकाए पूर के, आप खाए खाली में, मुन्ने को दे प्याली में। प्याली गई टूट, मुन्ना गया रूठ, लाएँगे नई प्यालियाँ, बजा बजा के थालियाँ। अब मैं तुझे तेरी शक्ति से मारूँगा। तू मुझे नहीं जानता, मेरा नाम इन्वर्टर है। मेरे अंदर एनर्जी स्टोर करने की पावर है। मैं किसी की कोई भी एनर्जी को उसके चार्ज करके उसका प्रहार उस पर कर सकता हूँ। जैसे अब मैं तेरी गुरुत्व पावर को खींचकर स्क्रीच उसी का प्रहार तुझ पर कर सकता हूँ। धाड़, यानी मेरा जूता मेरा ही सर। ओ चंदा मामा, भांजे पर इतना जुल्म मत करो। चंदा रे मेरे भैया से कहना भांजा याद करे। काक, तू मुझ पर मेरी शक्ति का प्रहार मेरी पावर्स को चार्ज करके ही कर रहा है। चार्ज करने के लिए इन्वर्टर और बैटरी की ज़रूरत पड़ती है और मुझे यकीन है कि वो यंत्र तेरी कलाइयों पर फिट है, जिन्हें मैं तेरी हाथों से तोड़ दूँगा। और अब मैं वो बंदूकें लेकर आता हूँ जिनके मैंने अंदर जाते वक्त गार्ड से छीना है। कमबख्त मुझे अंदर ही नहीं आने दे रहे थे और तुझे ख़त्म करने के लिए मेरा अंदर आना ज़रूरी था। ओहो, इनके आगे लगी संगीनें अब तुझे मेरे चंदा मामा के घर ले जाएँगी। हाँ हाँ, चंदा ओ चंदा किसने चुराई तेरी मेरी निंदिया। खच आ खच खच खच। मेरा काम ख़त्म हो गया। ओके बाय टाटा। मुझ पर गोली मत चलाना, गोली मुझे नहीं लगती। मैं इसे पहचानता हूँ, मैंने इसे एक बार रूपनगर में एंथोनी से मुठभेड़ के समय देखा था। ये भांजा है, इसके पास मून की ग्रेविटी पावर है। इधर आकाश में उड़ जाते हेलीकॉप्टर से टकराई हुई विद्युत किरण। उफ, बिन बादल बिजली कैसे गरजी। खूंखार खान कड़र। जवाब देने के लिए खूंखार खान जिंदा नहीं बचा था।
बड़ुम। मैं बाल बाल बच गया। अच्छे समय पर मैंने पैराशूट पहन लिया, क्योंकि मुझे भारतीय सैनिकों द्वारा हमले का भय सता रहा था। बिन बादल बिजली को गिराया था एनवायरो ने। मौसम की शक्तियों को नियंत्रित करने की ताकत है मुझमें, लेकिन कसाई खान बच गया, मगर कब तक बचेगा? कनिष्का अपार्टमेंट्स। लेकिन कहाँ गया तिरंगा, कहाँ गया परमाणु? आज हीरो की बजाय एक विलेन आया रक्षा के लिए। इधर सबके चेहरे खुशी से दमक रहे थे। भांजा एनवायरो, तुमने कमाल का काम किया है। हम आतंकवादियों के मंसूबों पर पानी फेर देंगे। सवाल देश की रक्षा का है और ये देश तथा हमारा चप्पा चप्पा हमारा है। हम कश्मीर पर आँच नहीं आने देंगे। पर यह काल पहलिया थोड़ी देर के लिए ज़रूरी काम छुट्टी देकर गया था, अभी तक लौटा क्यों नहीं? मैं उस रास्ते को बंद करके आया था जो आतंकवादियों के हिंदुस्तान में घुसपैठ का एक कारण हो सकता है। ऐसा कौन सा रास्ता है? ऐसा रास्ता है काला भूत लाल फौज। काला भूत लाल फौज, ये क्या बात हुई? ये बात नहीं, पहेली है। ये पहेलियाँ बूझने का वक्त नहीं है काल पहेलिया, हमें इस पहेली का मतलब समझाओ। काल पहेलियाँ पहेलियों के साथ कोई समझौता नहीं करता। ये बात तुम कहो तो कल इंडियन एक्सप्रेस में छपवा दूँ। इससे मगजमारी मत करो, पहेली को बूझने की कोशिश करो। सहसा प्रिंसिपल के पूरे चेहरे पर संसार दौड़ गई। ओह गॉड, ये तुमने क्या किया काल पहेलिया? क्या किया इसने? लगता है तुमने पहेली बूझ ली। हाँ, इसकी पहेली का अर्थ है समझौता एक्सप्रेस। काला भूत यानी इंजन और लाल भूत यानी रेल के डिब्बे। काल पहेलिया, तुमने समझौता एक्सप्रेस में क्या गड़बड़ी की है? मैंने उसके पावर, उसमें पावरफुल टाइम बम लगा दिया है। कल ये रेल नहीं चलेगी। सब अपना माथा पकड़ के रो। क्यों, मैंने ठीक नहीं किया क्या? हम आतंकवादियों की हरकतों से जूझ रहे हैं। अरे पहले कमबख्तों को हिंदुस्तान आने से रोकें। समझौता एक्सप्रेस इकलौती ऐसी ट्रेन है जो भारत से पाकिस्तान जाती है और अगर उसे कोई क्षति पहुंची तो पूरे देश में दंगा भड़क जाएगा। ओहो, ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। पर अब तो ट्रेन छूट गई होगी। ट्रेन छूटते ही पंद्रह मिनट बाद इंजन में बम फट जाएगा। सत्यानाश, मेरे साथ आओ, क्योंकि अब अगर बम को कोई हटा सकता है तो वो हम ही हैं। फट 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 फट। वो जारी समझौता एक्सप्रेस। बम इंजन के टूल बॉक्स में रखा है, मगर मैंने टूल बॉक्स को ताला लगाकर चाबी गुम कर दिया है। जोकर मैकेनिक, तुम दोनों को नीचे जाना होगा। ऐसे झूलों पर तो मैं सर्कस में बहुत झूला हूँ। जोकर जल्दी कूद। ये समय इंजन के ड्राइवर्स को चौंकाने का था। ड्राइवर भाइयों, खाली इंजन लेकर कहाँ जा रहे हो? तुम्हारी ट्रेन के डिब्बे पीछे छूट गए। क्या बकते हो? कौन हो तुम? दोनों ड्राइवरों का ध्यान जोकर पर था। इंजनों के दूसरे दरवाजे मैकेनिक आए। ये रहा टूल बॉक्स। अरे ये क्या हो रहा है? ये क्या गड़बड़ है?
हो रही है यहाँ पर। चुपचाप खड़े रहो। गड़बड़ तो यहाँ पहले से हो चुकी है। हम तो गड़बड़ को ठीक करने आए हैं। ठक, ताला तोड़ना मेरे बाएं हाथ का काम है। अरे मगर इसमें टाइम बम तो यहाँ है ही नहीं। कैसा टाइम बम? किसी बेवकूफ़ ने समझौता एक्सप्रेस में यहाँ टाइम बम रख दिया था। समझौता एक्सप्रेस के इंजन में ऐन वक्त पर किसी खराबी का पता चलने के दौरान इस ट्रेन में दूसरा इंजन लगा दिया गया है। वो इंजन इस वक्त यार्ड में रिपेयर हो रहा होगा। ओह ग्लोब ग्लोब पिच, शुक्र भगवान का ऑफ। फिर प्रिंसिपल द्वारा फ़ोन पर सूचना देने से वह घटना दुर्घटना बनने से बच गई, लेकिन यह खबर उन पर भारी पड़ने वाली थी। पूंछ कस्बे में आतंकवादी कार्रवाई में तीस लोगों की जानें गईं। पाकिस्तान से आए राजदूत को वापस बुला लिया गया। युद्ध में बादल छाए। अगर हिंदुस्तान पाकिस्तान युद्ध हुआ तो एक ही स्थान बचेगा और वो होगा कब्रिस्तान। क्योंकि तुम दोनों क्योंकि दोनों देश एटमी पावर से लैंस हैं, कुछ फ़ौरन करना होगा प्रिंसिपल। प्रिंसिपल ने कहा था कि हम देश में सिर उठाने वाले आतंकवाद का सामना सुपर हीरोज़ की तरह करेंगे, मगर जब तक जड़ खत्म नहीं होगी हम आतंकवाद की शाखाओं को फूटने से नहीं रोक पाएंगे। और ये जड़ है पीओके स्थित आतंकवादी कैंप, जिन्हें कसाई ग्रुप चला रहा है। सारा आतंकवाद वहीं से सिर उठा रहा है। खमीरा खान जो उनको शह दे रहा है, उसी से तो बिजनेस टावर्स को उड़ाने वाली घटना ने उसने अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मार ली। अब उनके जान के लाडे पड़े हैं। यही मौका है, हमें पीओके स्थित कैंपों को समाप्त कर देना चाहिए। कसाई खान ग्रुप की आंखें उस वक्त हैरत से फट गईं जब खमीरा खान, तुम यहाँ कैसे? लड़ाई के कारण सैकड़ों अफगानी नागरिक पाकिस्तान में घुस आए हैं, तो मैं भी इस अवसर का लाभ उठाकर यहाँ पे आ गया। अब मैं यहाँ मिशन कश्मीर पूरा करूँगा। हिंदुस्तान पाकिस्तान में युद्ध होगा ही होगा, और जिस समय युद्ध हो रहा होगा उस समय अफरा तफरी भरे माहौल का फ़ायदा उठाकर मैं पाकिस्तान की का सत्ता पलट करके खुद जनरल बन जाऊंगा। इस प्रकार हम संपूर्ण पाकिस्तानी फ़ौज और परमाणु ताकत के मालिक बन जाएंगे। परमाणु हमले की धमकी आगे हिंदुस्तान को झुकना ही होगा और कश्मीर हमें सौंपना ही होगा। कश्मीर पर हम लहराएंगे चांद सितारा। हा हा। कश्मीर मिलते ही हमारा निशाना होगा पूरा हिंदुस्तान होगा, यानी आतंकवाद कभी ख़त्म नहीं होगा। हा हा हा। अब तुम तीनों अपने कैंपों को संभालो, मेरे अगले आदेश की प्रतीक्षा करो। यहाँ का काम मैं देखूंगा। ठीक है खमीरा खान। प्रिंसिपल ने इस मिशन को पीओके के नाम दिया था। इस गांव की कुर्द सीमा पीओके से मिलती है। इसी के आगे खमीरा खान के बेस कैंप शुरू होते हैं, जिनके नक्शे मैं पहले ही हासिल कर चुका हूँ। हम यहीं से कैंपों की ओर बढ़ेंगे, लेकिन इस वेश में हम किसी को भी शक हो सकता है। हमें खुद को बदलना होगा। इस प्रश्न का मैं पहले ही सोच चुका था, इसलिए मेकअप किट मैं अपने साथ ली थी। यहाँ से हम अपने आतंकवादी कैंपों को कुछ सूचनाएं भी मिल सकेंगी। गुड आइडिया, मैं प्रेस रिपोर्टर बनकर आसानी से सारे हालात मालूम कर लूँगा। एनवायरो जल्दी लौटा। गांव के लोग काफ़ी डरे हुए हैं। दरअसल सीमा के पार से कभी भी गोलाबारी शुरू हो सकती है। पाकिस्तानी सैनिकों के गोले जब रास्ता भटक कर इस गांव की ओर रुख करते हैं तो काफ़ी तबाही मचती है।
कबूतर बाबा के घर में मैं आप सबके रहने का इंतज़ाम कर लिया। कबूतर बाबा? हाँ। वो देखो, वो हैं कबूतर चाचा। बाबा, इतने कबूतरों का क्या करोगे? इन्हें उड़ा क्यों नहीं देते? इन्हें ज़रूर उड़ाऊंगा बेटे, लेकिन गुटर, लेकिन क्या गुटर गूँ गुटर गूँ। उस दिन उड़ाऊंगा जिस दिन हिंदुस्तान पाकिस्तान से युद्ध के बादल हमेशा के लिए छट जाएंगे और दोस्ताना हर्षोल्लास छा जाएगा। तो फिर इन्हें जहर दे दो बाबा, क्योंकि ये तो संभव ही नहीं है। नहीं, ऐसा नहीं होगा, ऐसा दिन ज़रूर आएगा, उस दिन मैं कबूतर उड़ाऊंगा। कबूतर बाबा अपने कबूतरों के बाड़ों को इकट्ठा करने लगा तभी, अरे मेरा चंदा मामा बादलों की ओर से बाहर आ गया है। मैं अपने आप को स्फूर्तिदायक महसूस कर रहा हूँ। चंदा में चांद मेरा दिल, चांदनी हो तुम। अरे ये क्या चमचमाता हुआ मेरा चंदा मामा नीचे आ रहा है। बेवकूफ़, वो चांद नहीं बम का गोला था। बूम! ये तो रोज़ाना का काम है साहब। लगता है वो पाकिस्तानी सीमा से गोलीबारी शुरू हो गई है। घुसपैठियों को भारत की सीमा में प्रवेश कराने के लिए ये लोग ऐसी बमबारी करते हैं। वरुण, ओहो, एक और गोला। ये गोला अख्तर के घर पर गिरा है। गांव में दहशत फैल गई। आज पाकिस्तानी सैनिकों के निशाने नहीं चूक रहे कबूतर बाबा, वो जानबूझकर हमारे गांव पर गोले बरसा रहे हैं। वो इसे तबाह करने पर तुले हैं। सब भाग रहे हैं, तुम भी भागो वरना मारे जाओगे। वरुण, नहीं, मैं जीते जी इस गांव से कभी नहीं जाऊंगा। वरुण, वो लोग पागल हो गए हैं शायद। भागो, घर खाली कर दो, संदूकों में छिप जाओ कहीं। सारा गांव खाली कर दो। हम क्या करें, ये जगह खतरे से खाली नहीं है। उन्हें संदूकें खंदकें खोद रखी हैं, फिलहाल खंदकों का सहारा लो। डोगा होता तो वो भी खंदकों की तरफ भागता, मगर उस बुढ़े को मरने के लिए यहाँ पर छोड़ नहीं सकते। डोगा सोचता तो वही बचा सकता था हमें। कबूतर बाबा, कोई भी गोला यहाँ पर गिर सकता है, तुम्हारी जान ले सकता है। चलो मेरे साथ। मुझे गांव छोड़कर नहीं जाना, मुझे भाग्य के सारे मेरे शांति दूतों के साथ छोड़ दो। हम गांव छोड़कर नहीं जा रहे, तुम वापस आ जाना। वरुण, मगर मेरे कबूतर गोले उनकी जान ले लेंगे। ओह, मैं पहले ही कह रहा था कि इन्हें उड़ा दो। परिंदे आज़ादी से उड़ते हुए ही अच्छे लगते हैं, हमारी तरह। मैं भी आता हूँ, बाकी बाड़े खोलने में मदद करता हूँ। डोगा होता तो वो भी यही करता। कबूतर उड़ उड़ कर बाड़ों से बाहर आ रहे थे। ये क्या कर दिया आपने? आपको कबूतरों की तरह बाड़े में क्यों बंद कर दिया? ये मेरे पुरखों की मिट्टी है, मैं इसी पर मरूंगा, मैं इसे छोड़कर नहीं जाऊंगा। तुम जाओ, तुम भाग जाओ। नहीं, तुम पागल हो, दरवाज़ा खोलो। वो तो पगला गया है, तुम तो होश में आओ कालबेलिया, यहाँ बम्बार्डमेंट हो रही है, भागो। बरुम, वो वो मर गया। मैं काहे का सुपर हीरो? सुपर हीरो था तो डोगा तो बचा लेता, डोगा होता तो वो बचा लेता, पर मैं नहीं ला पाया, वो मर गया। असंभव, और और ये असंभव है, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। ओ गॉड, उसके पालतू कबूतर भी उसकी आग में कूद कर आत्महत्या कर रहे हैं। वे जानवर तो हमें शर्मिंदा कर रहे हैं। ये बात अलग है कि हमें शर्म ना आए। इसे कहते हैं जज्बा। बुढ़ा मिट्टी के लिए मर गया और कबूतर बुढ़े के लिए मर गए, और हम हम और हम पैवस्त, हम ज़िंदा हैं और हम पैसों के लिए मर गए और अपने स्वार्थ के लिए हमने सुपर हीरोज़ को मार डाला। लेकिन अब मैं अपने अंदर के डोगा की तरह जुनून भरूँगा, चुन चुन कर मारूँगा अपने दुश्मनों को, अपनी मिट्टी पर दुश्मनों के नापाक कदम नहीं पड़ने दूँगा। ये डायलॉग बहुत ज़बरदस्त लगा था मुझे यहाँ पे। आपको कैसा लगा था बताइएगा। बम्बार्डमेंट के रुकते ही गाँव वाले अपनी तबाही पर आँसू बहा रहे हैं। आतंकवादी कैंपों को ख़त्म करने के हमें उनके आँसू को पोंछने की कोशिश करेंगे। हम दो दो ग्रुप में आगे बढ़ेंगे, तीनों बेस कैंपों का सफाया करेंगे। मेरे साथ, जैसे मेरे साथ जाएगा एनवायरो, हम कसाई खान के बेस नंबर एक को तबाह करेंगे। पहेलिया के साथ होगा भांजा, तुम दोनों कत्ल खान के बेस नंबर दो को तबाह करोगे और मैगनिक तुम जोकर के साथ रहोगे और जुल्म खा के बेस नंबर तीन को तबाह करोगे। ठीक है, मंजूर है, हम तैयार हैं। यहाँ से सभी को अलग होना था। पाकिस्तानी सीमा में प्रवेश करने के लिए एनवायरो अपना कमाल कवर फायरिंग की तरह दिखाएगा। मैं आकाश में धनात्मक और ऋणात्मक किरणों का टकराव करवाता हूँ। पाकिस्तानी फौजों पर कृत्रिम वज्रपात होगा। कड़ुम कड़ुम। ओह ये क्या, बिन बादल बिजली गरज रही है। ऐसा करिश्मा मैंने पहले कभी नहीं देखा। एक विद्युत किरण सैनिकों को छू गई। कड़ुम ओफ आहा। इधर भांजा ने दिखाया अपना कमाल। उड़ जा काले कावां तेरे मुँह विच कंटीले तार पावां, ले जा तू संदेशा मेरा चंदा मामा के पास, मैं सदके जावां। स्क्रिश। रास्ता बन गया, आप सड़क जाओ पाकिस्तानी सीमा में। नक्शे हम लोगों के पास हैं, अब यहाँ से हम अलग अलग रास्तों पर आगे बढ़ना है। Best of luck. Mission POK शुरू हो चुका था। प्रिंसिपल और एनवायरो के बेस कैंप नंबर एक पे निकट थे। हमें प्रत्येक कदम सावधानी से फूक फूक कर रखना होगा। मैं इस क्षेत्र पर हीट स्ट्रोक का प्रहार करके यहाँ की वायु को अत्यधिक शुष्क व गर्म करके आतंकियों को डिहाइड्रेशन यानी शरीर में पानी की कमी का शिकार बना दूँगा। यहाँ का वातावरण फिलहाल ठंडा है, इसलिए यहाँ पानी की अधिक ज़रूरत नहीं रहती है। उनके पास पानी का इतना स्टॉक नहीं होगा, ये डिहाइड्रेशन की समस्या से फ़ौरन छुटकारा पा जाएँ। बेस कैंप नंबर एक में खलबली मचने लगी थी। यह मौसम को अचानक क्या हुआ रहमत, अचानक इतनी गर्मी कैसे हो गई? बाहर हमारे आदमियों में अफरा तफरी मची हुई है कमांडर। कैंप में कभी भी पानी की इतनी कमी महसूस नहीं हुई। कैंप में पानी की बहुत कमी है और हमको इस वक्त सबको पानी चाहिए। ये गोलियाँ कौन चला रहा है? ये लड़ाई के लिए पानी हो रही है, सिर्फ एक बोतल पानी के लिए कमांडर। ये सब लोग डिहाइड्रेशन का शिकार हो रहे हैं। जिंग जिंग जिंग, आहा, ज़िंदगी सभी को प्यारी होती है। कसाई खान, आ कौन है? मुझे जुर्म के स्कूल का प्रिंसिपल कहते हैं और ये है मौसम के लिए एनवायरो। तो तुम?
हाँ, खमीरा खान से धोखा खाने के बाद हमें यहाँ आना पड़ा और इन सब की हालत का जिम्मेदार एनवायरो ही है। ये चाहे तो अभी भी सबको बर्फ़ में जमा दे। ज़िंदगी सभी को प्यारी होती है कसाई खां। देखो, एक बोतल खून के लिए सब खून के प्यासे हो रहे हैं। आहा कमांडर, मुझे बचाओ, घास ने मुझे जकड़ लिया है। तुम्हारा ये साथी चालाकी दिखाने की कोशिश कर रहा था। पहेलिया और भांजा बेस कैंप नंबर दो की तरफ़ बढ़ रहे थे। ओहो, अचानक स्नोफॉल शुरू हो गई है, शुरू हो गया। जिंग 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 बिंग। ओहो, नीचे आतंकवादियों को शायद हमारे आने की खबर लग गई है और वह गोलियाँ चला रहे हैं। शायद उन्हें वहाँ पर कुछ संवेदी यंत्र या सेंसर लगा रखे हैं जो उन्हें हमारी उपस्थिति की जानकारी दे रहे हैं। इन्हें मैं अभी सबक सिखा देता हूँ। स्क्रैच। लेकिन गोलियों के धमाके से एवलांच हो गया, ऊपर से कई टन बर्फ़ नीचे आ गिरी। ये हमारे लिए मुसीबत में अपने आप को नीचे लुढ़कने दो। वैसे भी हमें नीचे ही तो जाना है। उफ, आहा, जल्दी। गर भांजा, तेरी आवाज़ कैसे बदल गई? तू गुर्रा क्यों रहा है? ये मैं नहीं गुर्रा रहा काल पहेलिया। गर्र। ये बर्फीले भालू हैं। इसे तो मैं पहेली भी नहीं बता सकता, मगर मैं इन्हें आतंकवादियों के खिलाफ अपना हथियार बनाऊँगा। गर्र। आतंकवादियों में हड़कंप मच गया। बर्फीले भालू आ गए हैं। चिंग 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 चिंग, भून दो इन्हें। जमीनी भालू भी आए हैं, उससे तो भी उससे भी तो मिल लो। चंदा मामा दूर के पुए पकाए बूर के। थड़ वो रहे, पकड़ो। हाँ, हम हाथ आए तो ज़रूर पकड़ो। बूम। ऐसी मार लगाऊँगा कि दोबारा हिंदुस्तान की तरफ़ झाँक भी नहीं पाओगे। बूम। उफ, आहा, थोड़ी गोलियाँ मैं भी चलाता हूँ। तर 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 धड़। मार कौन लगाएगा ये तो वक्त बताएगा। उफ, गड़प। हम पर बेहोशी छा रही है। ये हमें क्या हो रहा है? कत्ल खान को तबाह करने आए थे? हाँ हाँ। जल्दी दोनों को होश आया। कत्ल खान ने यहाँ हमें मरने के लिए छोड़ दिया है। ठंड से मेरी नाक बह रही है और सारा खून जम रहा है। बर्फ़ का तूफान चल रहा है, यहीं लटके लटके जम जाएँगे। पर चंदा मामा बर्फ़ के बादलों के बीच खो गया है, जिससे मैं खुद को कमज़ोर महसूस कर रहा हूँ, कमज़ोर पा रहा हूँ। वरुम। लेकिन हैरानी की बात है, हम खंभों पर टंगे नहीं हुए, बल्कि ठोस बर्फ़ में जमे हुए हैं, जैसे कोई मक्खी बर्फ़ की ट्रेन में जमती है। फिर तो हम जोर आजमाइश करके भी खंभों से छूट सकते हैं, क्योंकि हमारे हिलने डुलने से बर्फ़ चटक जाएगी।
बेस कैंप नंबर तीन। हाँ, लेकिन हम अपनी उंगली भी नहीं हिला पा रहे। कत्ल खान इतना बड़ा बेवकूफ़ नहीं हो सकता कि हमें ऐसी कैद में छोड़ जाए जिससे हम छूट जाएँ और आकर हमारा बाजा बजा दे। फिर तो अपनी मौत का इंतज़ार करो। बेस कैंप नंबर थ्री में हर ओर सन्नाटा था। सुई की आवाज़ भी ऐसी विस्फोटक की तरह सुनाई पड़ती। कमाल है, यह आतंकवादियों का कैंप है जहाँ एक चिड़िया भी दिखाई नहीं दे रही। कहीं आतंकवादियों को हमारे आने की खबर तो नहीं लग गई? कहीं वो हमसे डर कर कैंप छोड़कर तो नहीं भाग गए? ये तो हमारे लिए अच्छा अवसर है। मैं इन टैंकों के अंजर पंजर ढीले कर देता हूँ। ये मेरे लिए सेकंडों का काम है। देखा, यहाँ मौजूद प्रत्येक हथियार ऐसी अंजर पंजर में बदल दूँगा। फिलहाल तो आतंकवादियों की भीड़ हमारे अंजर पंजर ढीले करने के लिए हमारी तरफ, हमारी ओर बढ़ रही है। धड़, ओहो, अक धड़। जुल्म खान के कैंप को नेस्त नाबूद करने आए थे। हाँ हाँ, इन्हें हमारे आने की खबर कैसे हुई? जवाब यहाँ था। ये ये सब क्या है? हम सब यहाँ कहते हैं और तू, ओहो, तू खमीरा खान से मिल गया प्रिंसिपल? दरअसल मुझे सुपर हीरोज़ को ख़त्म करने का कॉन्टैक्ट नहीं मिला था। सभी सुपर हीरोज़ को ख़त्म करने के बाद तुम लोगों को भी ख़त्म करने की ख्वाहिश मेरे दिल में थी। मैं चाहता था कि हिंदुस्तान अंडरवर्ल्ड पर सिर्फ मेरा राज हो, लेकिन तुम सबके रहते ये संभव नहीं था। एनवायरो को यहाँ तक पहुँचने के लिए मैंने अपना साथी बनाया, क्योंकि उसकी मदद से मैं खमीरा खान तक पहुँच सकता था। उसी ने तुम्हें बर्फ़ में जमा कर खंभों पर टांग दिया था, लेकिन आखिर में कत्ल खान को ख़त्म करना ही मेरा उद्देश्य था। मैकेनिक और जोकर को मैंने आने की खबर मैंने जुल्म खान को पहले दे दी थी। अब तुम सब एक साथ मरोगे। प्रिंसिपल का हिंदुस्तान में फैला नेटवर्क हमारी बहुत मदद करेगा। ये दोनों हाथों का प्रयोग करते हैं। एनवायरो भांजा की शक्तियों को देखते ही मैंने उन्हें प्लास्टर की ऐसी कैद में जकड़ा है कि वो कुछ भी नहीं कर पाएँगे। हा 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 हा, तू कमीना है प्रिंसिपल, देश का गद्दार है तू। खमीरा खान, हमें प्रिंसिपल से ज़्यादा ताकतें हैं, तू हमारा साथ क्यों नहीं दे रहा? क्योंकि तुम सब में एक बुराई है, वो है देशभक्ति। तुम अपराधी तो हो, लेकिन देशभक्त भी हो, और दुश्मन देश के देशभक्त मेरे किसी काम के नहीं। तुम्हें यह रहस्य बताने के लिए ही जिंदा यहाँ लाया गया था, ताकि मरने के बाद तुम्हारी आत्माएं इस प्रश्न के लिए जवाब ना भटकती, जवाब के लिए ना भटकती रहें कि क्या हुआ। बेवकूफ़ों, तुम कभी सुपर हीरो नहीं बन सकते, क्योंकि सुपर हीरो ऐसे चालों के प्रति सावधान रहते हैं। हाँ हाँ, अब तुम अब तुम पर चारों ओर से इतनी गोलियां बरसेंगी कि तुम अपनी चीखों की आवाज़ों में भी सुन नहीं पाओगे। Pakistan Zindabad. हा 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 हा, धोखेबाज कमीने।
तभी बर ये कौन आ रहा है? ये आवाज़ तो मोटरसाइकिल की है। मोटरसाइकिल यहाँ कहाँ से आ गई? डर जिंग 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 जिंग। ओ ओए डोगे तू? घबरा मत कालू, तू मेरे हाथों से मरेगा, मगर यहाँ नहीं, मुंबई अपनी धरती पर। यहाँ पे तो मरेंगे ये भेड़िए, जिन्हें सारी दुनिया आतंकवादी कहती है। सोम बूम। ये नहीं हो सकता, ये बच कैसे गया? कसाई, जुल्म, कत्ल, ख़त्म कर डालो डोगा को, ख़त्म कर दो। ओए डोगे, ये तो कमाल की बाइक है, तू पहाड़ों पर लेकर कैसे आया? इसे मैं नहीं लाया, कालू इसे लाया है। परमाणु धड़। बहुत दूर तक फैला लिया तुमने आतंकवाद की चादर। अब इसके फटने का समय आ गया है, क्योंकि अब तुम्हारे पाँव चिता तक पहुंचकर पाकिस्तान की ज़मीन भी छोड़ देंगे। स्क्रेच, आहा, परमाणु गद्दार प्रिंसिपल को मत छोड़ना। तड़ाक। यहाँ आते समय मैं सब सुन चुका हूँ, एनवायरो, सचमुच ये केवल अपराधी नहीं, गद्दार भी है। परमाणु, तुम तुम यहाँ कैसे पहुँच गए हो? सिर्फ़ मैं ही नहीं, प्रिंसिपल। धड़, वो देख, बचकर आ गया है, आ गए हैं एंथोनी स्पेक्टर स्टील, तिरंगा और शक्ति भी। और इन सब का निशाना तुम ही हो, तू निहत्ता कत्ल खान का मुकाबला करेगा। उड़ा दूँगा तुझे रॉकेट से, बूम। ये क्या, तेरे शरीर के आर पार तो छेद हो गया, तू अभी तक ज़िंदा खड़ा है। अरे इसके तो आर पार दिख रहा है। हाँ क्योंकि मैं ज़िंदा नहीं हूँ, मुर्दा हूँ। धड़। और मेरा नाम है एंथोनी एंथोनी गोंजाल्वेस। आतंक किसे कहते हैं, ये अब हम तुझे दिखाएँगे। आहा। भून दो इसे, भून दो इसे, तर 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 तर। इंस्पेक्टर स्टील की कलाई में फिट मेगागन गरज उठी। बूम। इन गोलियों से तुम सिर्फ़ निर्दोष लोगों को ही भून सकते हो, मुझ पर इनका कोई असर नहीं होगा। आज तुम्हारे सामने वो छातियाँ हैं जिनको भेदने के लिए पूरे पाकिस्तान का बारूद भी कम पड़ जाएगा। जुल्म खां, तड़ाक, आहा। आज तुम्हारी गने नहीं चलेंगी, आज चलेंगी तिरंगा की धार धार ढाल, तड़ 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 तड़। आ कका कक। कसाई खान उस टैंक में घुस गया था। भर डोगा भून डालूँगा मैं तुझे। लेकिन चकित रह गया कसाई खान भी। अरे टैंक की नली कैसे पिघल रही है? शक्ति की हथेलियों में भरी नारी के आक्रोश की असीम ऊष्मा से टैंक पिघल गया है। उफ। हम हिंदुस्तानियों ने अपनी सहन शक्ति को भी जमा रखा था, अब वो भी पिघल चुकी है। धड़। गोलीबारी की गर्मी से बर्फ़ की सिल्लियाँ पिघल गईं। हम आज़ाद हो गए हैं। और हम भी साथ में, हम सुपर ही और सुपर हीरो भी, हमें भी छुड़ाओ। खमीरा खान आतंकवादियों की भीड़ की आड़ ले कवर लेकर भाग रहा था। मुझे कवरिंग फायरिंग दो कमीनों, मुझे हेलीकॉप्टर तक पहुंचना है। तड़ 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 तड़। कहाँ लेकर चलूँ? आ तो तुम तो तुम नहीं, हम सब। तड़ाक।
छह सुपर हीरोज। बूम! अब तू अपनी आँखों से अपने इस आतंकवादी ठिकानों को तहस नहस होता दिखेगा। ठाण ठाण भड़ाम। नहीं, ये सब मैंने बड़ी मेहनत से तैयार किया था। हिंदुस्तान की इंच इंच ज़मीन को भी बड़ी मेहनत से तैयार किया था हमने, लेकिन Pakistan Zindabad का नारा बुलंद करने के लिए तुमने वहाँ खून की नदियाँ बहा रखी हैं। हाँ, डोगा भी कहता है Pakistan Zindabad, चीन जिंदाबाद, नेपाल जिंदाबाद, अफगानिस्तान जिंदाबाद। कोई भी देश जिंदा लोगों से मिलकर बनता है। ऐसी कोई भी जगह जिंदाबाद जहाँ ज़िंदगी साँसें लेती हैं। मैं भी जिंदाबाद, लेकिन धाड़ उफ, तू जिंदाबाद नहीं हो सकता क्योंकि तेरे हाथ निर्दोष लोगों के खून से रगे हैं। तू मुर्दाबाद कमीना खान, तू मुर्दाबाद। चुम। आतंकवाद को किसी मुल्क में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आतंकवाद जहाँ जन्म लेगा वहाँ हम पहुँचेंगे उसे नेस्त नाबूद करने के लिए। प्रिंसिपल, तेरा इंतजार तो हिंदुस्तान की जेल कर रही है, लेकिन काल पहेलिया मैकेनिक भांजा एनवायरो जोकर ये पाँचों कहाँ गए? ये लोग एलओसी की तरफ तो नहीं निकल गए फरार होने के लिए? एलओसी की तरफ पड़ रहा था टैंक। पीओके भारत का ही अभिन्न अंग है। अब यहाँ हम आई गए हैं तो यहाँ से दुश्मन की सेना को खदेड़ कर ही वापस लौटेंगे। अब कोई और कबूतर बाबा दुश्मनों की गोलीबारी में नहीं मरेगा। पाकिस्तान की चौकी में धमाके में हलबली मचा दी। बूम, हिंदुस्तान जिंदाबाद। लातों के भूत बातों से नहीं मानते। कौन हो तुम? मैं जोकर, तुम्हें अपनी नाक पर लगा टमाटर देने आया हूँ। बूम। बेवकूफ़ों, वो टमाटर ही बम था। टमाटर बड़े महँगे हैं लेकिन बम सस्ते हैं, आजकल महँगे ही चल रहे हैं। भांजा अपनी गुरुत्व शक्ति का कमाल दिखा इन्हें। मेरी शक्ति चाँद दिखने पर ही सक्रिय होती है, मगर चाँद तो बादलों में है। तो ये चाँद देखना है तो वो देख उस झंडे पे। अरे वाह, चाँद देखते ही मेरी शक्ति लौट रही है। अब मैं पोएम सुनाऊँगा। चंदा ओ चंदा, किसने चुराई तेरी मेरी निंदिया। छनाक, ये तारों की बाढ़ यहाँ के लोग आई है। तुम, तुमने हटाओ इसे। आज से ये पीओ की नहीं बी के के है, यानी भारत का कश्मीर। भून डालो इन्हें। तुम्हारे बर्फ़ से जमे हुए हाथ गन का ट्रैगर भी दबा पाएँगे क्या? अरे जब मैं डोगा को छठी का दूध याद याद करा सकता हूँ तो मैं क्यों नहीं? आज डोगा दिखाए को दिखाना है कि देश के सवाल पर हम भी हीरो हैं। बर्र बर्र जिंग जिंग जिंग, हिंदुस्तान जिंदाबाद, सारे जहाँ से ऊँचा हिंदुस्तान हमारा। काल पहेलिया बेवकूफ़, रुक जा, आगे मत जा, तू घायल है। फायर। और पीछे टैंकों की फौज है।
लेकिन ये क्या, टैंकों के पुर्जे खुल खुल के बिखर रहे थे। हमारे टैंकों को क्या हुआ? ये तो पुर्जा पुर्जा हो गया। ये तो पाकिस्तान के भी नहीं बने थे, फिर ऐसा कैसे हो गया? ये कमाल मेरा है, मेरा यानी मैकेनिक का। काल पहेलिया ने अपनी गनों का मुंह खोल दिया। मैकेनिक, बाकी काम मुझको करने दो। बस बस कर पहेलिया, दुश्मन ख़त्म हो गए हैं, अपनी परवाह कर। तुझे कई गोलियां लगी हैं, डोगा की कई गोलियां खाकर भी तो जिंदा रहता है। परवाह मत कर मैकेनिक, मैं मरूंगा नहीं। घर, हमारा मिशन ओके हो चुका है। अब इससे पहले कि सुपर हीरो यहाँ आकर हमें पकड़ लें, हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए। बर, क्योंकि हम हीरो आतंकवादियों के लिए बनकर आए थे, मगर हीरोज़ के लिए तो हम आज भी अपराधी हैं। ये ठीक कहता है। तेरी गोलियां मैं अपनी गुरुत्व पावर से निकाल दूंगा पहेलिया, मगर अब यहाँ से चल। भारतीय सैनिकों को सूचना दे देंगे, वो यहाँ आकर अपना झंडा फहरा देंगे। लेकिन हमें ये तो पता ही नहीं चला कि वो सारे बच कैसे गए। ये तुम्हें हम बताते हैं। दरअसल वंडर वुमेन हमें तब तक बरमूडा ट्रायंगल नहीं भेजना चाहती थी जब तक कि उसे अपना पैसा प्रिंसिपल से ना मिल जाता। जब तक वंडर वुमेन को अपना पैसा नहीं मिलता उसे तो उसने नहीं मिला तो उसने गुस्से में हमें इसी हालत में जंगल में लाकर पटक दिया। लेकिन एंथोनी की आत्मा जो उसके शरीर के साथ वंडर वुमेन की कैद में नहीं फंसी थी, ने वहाँ पहुंचकर एंथोनी को जीवित कर दिया। और फिर एंथोनी के कारण हम सब होश में आ गए। होश में आती हम तुम्हारी तलाश में निकल पड़े। हमें पता चला कि प्रिंसिपल के साथ तुम लोग पीओ के स्थित आतंकवादी कैंप को नष्ट करने गए हो, इसलिए हम भी यहाँ आकर चले आए और यहाँ आकर हमें प्रिंसिपल की गद्दारी का पता चला। और हमें खुशी हुई कि भले ही तुमने कितने अपराध किए हों, पर तुम पर, पर तुमने देश के सवाल पर तुम जैसे खूंखार अपराधी भी एक होकर हीरोज़ की तरह लड़ सकते हो। जहाँ तुम जैसे खोटे सिक्के भी चल सकते हो, वहाँ कभी नहीं हो सकता। Pakistan Zindabad. समाप्त। तो दोस्तों, ये शानदार Pakistan Zindabad कॉमिक्स मल्टी स्टार महाविशेषांक यहीं समाप्त होता है। ये कॉमिक्स स्पेशल चौदह अगस्त स्पेशल लगाई गई है। हम्म, और आपको ये कॉमिक्स कैसी लगी हमें बताइएगा। इस कॉमिक्स के डायलॉग इतने ज़बरदस्त थे, क्या कहा जाए। तो चैनल पर फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ऑसम कॉमिक्स के लिए। तो देखते रहिए कॉमिक्स माय लाइफ चैनल। आप सभी को आने वाले स्वतंत्रता दिवस की बधाई। हिंदुस्तान जिंदाबाद, भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद, भगत सिंह की जिंदाबाद, सुभाष चंद्र बोस जिंदाबाद।